तो कल हमारा प्रतम दिवस्ता तो हमने अध्यन के किनी प्रिष्ट भूमियों पर बात की जो आवश्चक है उस पर आप लोग सोच सकते हैं ठीक तो यहाँ पर हम यह जो प्रक्रिया है अध्यन की विधी इसका हम ओवर व्यू ले लेंगे चोटा सा अध्यन की जो हमने एक परिभाषा देखा उसमें लिखा था श्रवन, मनन और साक्षातकार की संयुक्त प्रक्रिया अध्यन है अध्यन का मतलब है कि अस्टित्व में जो वस्तू है उसके साथ तदाकर होना एक मिनिट यह पॉइंटर टूल चाहिए मुझे तो हमने अध्यन किया है का मतलब है कि हम वस्तू को समझे तो समझने के लिए जो क्रिया है जीवन में जिससे दिरनतर रहने वाली वस्तू विकता है समझ में आती है उसका नाम है साक्षातकार यह चित के चिंतन शेत्र में हो पाता है हमारे पास जो जानकारी है या सूचना है दर्शन में वो है कि अभी हमारे में साड़े चार क्रिया ही सक्रिया है और बाकी पांच या साड़े पांच क्रिया सक्रिया नहीं है तो फिर यह बनेगा कि चिंतन कैसे हो चिंतन कैसे हो यह समझने के लिए चिंतन की वस्तु क्या है इसकी स्पष्टता चाहिए और कल्पना शीलता की वस्तु क्या है उसकी भी स्पष्टता अवश्चक है तो सरव प्रथम हम क्या करेंगे हम शास्त्र अध्यन से शुरू करते हैं इसका नाम है शास्त्र अभ्यास शास्त्र अभ्यास होने से हमारे में श्रवण होता है यहां परी भाशाओं को पढ़ता हूँ एक लिखा है भाशा का अर्थ कल्पना रूप में स्विकार होना तीन शब्दे इसमें भाषा, भाषा का अर्थ और कलपना रूप में स्वीकार होना चार शब्दें तो सरवपरतम हमारे अंदर जो स्वीकृति है ये भाषा के रूप में ही होती है भाषा का मतलब है जिससे सत्य भाष जाए जैसा हम बोलते हैं वहाँ पर आम का पेड़ है तो हमारे अंदर एक भाष होता है आम नामक वस्तु को हम देखे रहते हैं शब्द सुनने से अस्तित्म ऐसा वस्तु है इसका अनुमान होता है और वो हमको स्विकार भी होता है कि वो आम का पेड़ है और इसके और डीटेल में हम जाएंगे कि हम सुचनाओं को हमारे अंदर ग्रहन कैसे करते है या हो कैसे ग्रहन होता है ये क्यों चाहिए क्यूंकि क्या समझना है मुझे अभी पता नहीं जैसे एक बच्चा स्कूल में रहता है तो हम उसको पताते है कि यह पानी है, यह hydrogen है, यह बाग है, तो बाग नामक वस्तू को आँको सो देखा रहता है, उसका शब्द नहीं पता है, एक यह संभावना है, दूसरा कई बार वस्तू को देखा नहीं रहता है, उसको शब्द पता रहता है, जैसे अब इंडिया में स्कूल के टेक्स्बुक को खोलेंगे, तो उसमें एक आइस का घर दिखाय रहता है, उसको लिखा लेता है, इगलू, अव इंडिया को कोई भी बच्चा इगलू देखा ही ने रहता है, और लाखों में एक शायद कभी देख पाएंगे, फिर भी वो इगलू पढ़ता है, स्कूल में इगलू लिख रहताने से बच्चे के मन में, मतलब उसके जीवन में, मन का मतलब जीवन में, जीवन के कौनसे भाग कलपना शिलता वाला बाग, मतलब 4.5 क्रिया में, भाशा का अर्थ यदि प्रतीत होता CHA उता है तो इगलू नामक वस्तूस की कलपना में आपाती है, स्केवल इगलू श फिर उसकी एक परिभाशा रहती है इगलू बरफ का एक गोलाकार का एक घर होता है जो मातर बरफ से ही बना रहता है जिसमें एक छोटी शी दरवाजा रहती है जिसमें इसकी नामक लोग जुक के जाके सर्दियों में समय या रात को सोते हैं तो ये परिभाशा देने से इगलू शब्द का अर्थ उसको स्पष्ट होता है तो ये कहां स्पष्ट हुआ उसके कलपना में हुआ ये कलपना जीवन गत बस्तु है ये शरीर गत बस्तु नहीं है इसलिए एक मेंड़क को एदी में लो और मेंड़क को इगलू सिखाने जाओं तो मेंड़क नहीं समझ पाएगा क्योंकि उसमें कलपना की ताकत नहीं है तो हम यह पूछेंगे कि फिर हमारे इस पद्धती में हम फिर क्यों श्रावन करें इसको यही सोचेंगे तो जिन वस्तुओं को हम समझना चाते हैं और क्या वस्तुओं हैं यह तीन भाग में हमको जानकरी है थेरी के रूप में एक है अस्तित दर्शन संबंदित वस्तुओं है दूसरा वस्तु मतलब आस्तविक्ता केबल यह चीजें नहीं जो अलग-अलग इकाई के रूप में हैं यह भी वस्तुओं है फिर मैं सुकी होता हूँ दुखी होता हूँ वो भी एक वस्तुओं है तो यह जो वस्तुओं है इनके बारे में जानकरी हम चाहते हैं क्यों? क्योंकि उसको हमने कल मैंने थोड़ा सा कवर किया था कि मैं सुकी होना चाहता हूँ मेरे सुक के यह 4 सुरोत यह 4 स्थर है यह क्या कलर है? तो जिन भी वस्तुओं को ہम समझते हैं हम चाहते हैं कि ये चार स्तर की जानकरी हमारे पास आ जाए तथा इन चारों स्तर में मेरा का क्या जीने का स्वरूप होगा वो भी आ जाए जानकरी के रूप में फिर करने के रूप में क्या बच्चता है ये जो जानकरी है उसको मैं ठीक से समझू और उन नियमों के अनुसार ये चार उस तरोपर में जीऊं इतना ही बचता है तो इतना आदमी का काम है इसलिए उसको ज्ञान वस्ता की कई बोल रहे है अभी आदोनेक विज्ञान को देखेंगे तो ये माननेता है कि भौतिक वस्तु है मानव इसलिए भौतिक नियमों को समझके भौतिक वस्तु हों को प्राप्त करके उसको भोगने से उसकी आवशाक्ता पूरी हो जाएगी जो मने शुरुवाति क्रम में सही है लेकिन संपूर नहीं है पूरा नहीं पड़ता है इसमें मने शुरु परिभाशित होता नहीं तो अभी भी जो हम शिक्षा देते हैं शिक्षा क्या करता है भाशा के मूल में जो अर्थ है उसको हम को समझना पड़ता है ध्यान देने से सुनने से होता है तो हमारे लिए समझने की वस्तु तो अस्तित्व से समंदित्वस्तु की जानकरी हम चाहते हैं जीवन समंदित्वस्तों की जानकरी हम चाहते हैं आचरन समंदित्वस्तों की हम जानकरी चाहते हैं अस्तित्व में क्या क्या आ गया पहला जो सर्कल है पूरा बहुतिक संसार मतलब पूरी जो physical reality है जिसको भी physics और chemistry में पढ़ते हैं उसकी तात्विक रूप सारा आ गया इसके साथ मानुव संपूर आ गया मानुव भी इसी प्रकृति में है तो जो वेवार वाला पक्ष जो लिखा है उसके नीचे एरी हम रॉक करेंगे तो परिवार और समाज लिख सकते हैं उदर तो ये भी आ गया तो ये भी समझने के लिए बस्तू हो गई तथा बहार से काला है और अंदर से अंदर से नीला है अच्छा ये तो नीला ही है प्रकृति समग्र और उसे प्राप्त करने के लिए पैसा ठीक है ना भारत के करंसी का साइन नहीं था पहले अभी आया है तो ये पूरा हमारे जीने का जो संपूर्ण जिसको बोलेंगे परिस्तितियां ये सारे इसमें आ जाते हैं इसलिए हम श्रवन करते हैं तो श्रवन क्यों कर रहे हैं ये हमको clarity चाहिए और श्रवन की अवशक्ता उससे स्पष्ट होती है ने तो श्रवन की अवशक्ता है नहीं बनेगी तो अभी भी स्कूल में जो बच्चे जाते हैं आते हैं या तो पैसे को मान लेगा या क्लास पर फर्स्ट आने को मान लेगा या कभी-कभी उस सब्जेक्ट में उसकी रुची हो जाती है तो करेगा तो हम भी इसको जो पढ़ रहे हैं हमको इस सब्जेक्ट में हमको रुची आ गए इसलिए हम पढ़ते हैं मैं तो क्यों पढ़ेंगे, यह हमको आवशक लगता है, इसलिए हम पढ़ते हैं, तो यह श्रवन, तो श्रवन का बहुत शॉर्ट एदी हम परिवाशा देखेंगे, लिखा हुआ बात को समझना, श्रवन हुआ है का मतलब क्या है, जो लिखित सूचना है, इसको मैं समझ गया, इसका मतलब श्रवन हुआ, तो इसमें तरक भी जुड़ेगा, तरक संगत विदी से सूचनाओं को समझना, के वल सुनने मातर से नहीं होगा, तो यह पहला कदम अध्यान में, इसी का नाम है इनकी बात क्यों सुनो, दर्शन को क्यों पढ़ो तो बहुत अच्छा, और कोई दर्शन पढ़ो, मैं अपने हिसाब से पढ़ूँगा, बहुत अच्छा, अपने हिसाब से पढ़ो, ठीक, पर यहां जो लिखी है, वो चीजें फिर नहीं स्पष्टोंगी, आपको अपने क कलपना के अनुसार चीजें स्पष्ट होंगी, उसको फिर हम बोलेंगे अनुसंधान विडी, डिस्केवरी प्रसस है वो, आप जिरो से करना चाहते हैं, तो ठीक है, उसके लिए भी खुला है, उसके लिए नागराजी ने बोला है, समाधी सायंपुरो की होता है, पहले समा सेरी और प्रेक्टिस की हम बात किये थे, आपको याद होगा, तो जब श्रवन करते हैं हम, तो जीवन में दो प्रक्रियां घटित होती है, एक का नाम है भास, सत्यभासना, भासने का मतलब क्या है, भाशा का अर्थ कलपना रूप में स्विकार होना है, ये भास होना है, ठ अभास होने का मतलब क्या है, एक से अनिक सूचनाओं में जो संबंध है, वो तरक पूरक स्पष्ट होना, रिलेशन्शिप स्पष्ट होना, इसका नाम है अभास, तो इनका नाम है अशरफ, अशरफ नामक वस्तु का एक व्याक्या मिलता है, ऐसा कोट पहनता है, इधर बै हितेश हितेश एक शब्द है हितेश शब्द का अर्थ है हितेश शब्द के अर्थ में अस्तित्य में एक वस्तु है वो आदमी है उसका एक परिभाशा है उसकी एक व्याक्या है उससे उस वस्तु का जो अर्थ है हमारे कलपना में आता है ठीक फिर हितेश और अश्रफ में अंतरसंबन क्या है जिरी पूछेंगे तो पैदाशी कोई अंतरसंबन नहीं है ना जाती धर्म कोई अंतरसंबन क्या अंतरसंबन है दोनों इस स्वस्टू को समझते हैं क्यों समझते हैं वो पुरा एक तरक है इसके बाद जब भी बात होगी इन दोनों को मिल कर फिर हम बात कर पाएंगे इसमझ में आता है यह जो दूसरा वाला गटना गटित हुआ यह तरक से हम चीजों को जोड रहे हैं जिसका नाम है आभास यह जीवन में ही होता है तो भास जो होना है यह मन और वृती के योखफ़ल में होता है तता आभास वृती तता चितके योख़़ल में होता है मैं जितनी भी चीज़ें आपको बता रहा हूं सब कहीं न कहीं आपको समवाद में इधर-उदर सुनने में आएगा ना या कुछ नहीं भूलूँगा इसमें तो भास में हम क्या करते हैं तरक का प्रयोक करते हैं अस्तित्य में वस्तु को समझने के लिए या अर्थ के संगत होने के लिए अर्थ संगती के लिए तरक का प्रयोक करना तो शास्तर अध्यन में हम यही करेंगे यह फर्स स्टेज है समझने का कि हम भाषा के साथ चीजों को देखना शुरू करते हैं और क्यूं देखना चाछते हैं क्यूंकि हम उन तटों तटों को या उन अर्थों को समझना चाछते हैं तो physics में भी आई प्रक्रिया है chemistry में इन प्रक्रिया है फिर कुछ भाषा होती हैं जैसा कवीता होती है उसमें अस्तित में वस्तु मिलता नहीं मैं एक चिडिया जैसे उडने लग गया यह कोई वस्तविकता नहीं है वो कलपना है तो उसका जो मैंने समझ है वो उसके कालपनिक या उसकी रचना ठीक है ना उसकी grammar उसका जो 20 या उसका जो दृतिय अर्थ है secondary inference उसके लिए है भाशा से हम और किसी भाव को विक्त कर रहे है और वो उसके लिए लक्षनिक है मतलब मैं चिडिया जैसे उड़ने लग गया मतलब सश्मुशने उड़ने लग गया मेरे अंदर ऐसा एक भाव चली कि मैं उड़ रहा हूँ और मुक्त हूँ ठीक यह clear होता है पहले वाला श्रवन इसको और एक-एक को हम डीटेल में लेंगे श्रवन के बाद आता है प्रक्रिया मनन मनन में क्या होगा यह जो तरक संगत विदी से आभास हुआ श्रवन में और श्रवन हो रहा है शासर अध्यन के माध्यम से इसमें जो न्याए धर्म सत्य के दिष्टी से जो आभास जो भी शुरू हुआ होगा श्रवन में वो इसमें पूरा होता है इसका मतलब क्या है हम आगे जाके देखेंगे, पहले वो थियरी वाले पार्ट को पन थोड़ा सो सोच लेंगे क्या मतलब हुआ इसका, क्या पहले कोई तुलन होता नहीं, क्या तुलन तो हर रुखती करता है पट अभी जिन चीजों को हम तुलन करते हैं, मतलब भाषा के रूप में समझने का परेत न करते हैं उसके लिए न्याय दर्म सत्य की तुलन की कोई अवशकता है नहीं है आधिकांज, जैसे ये लॉयर है, लॉयर हो, लॉयर लॉयरी कभी जज़ भी बनता है, एक्जाम देखे उसको तॉलना पड़ता है, न्याय न्याय नागराज जी वेंकटा चला है, आप बोलके एक वेक्ति से मिलेते सुप्रीम कोट के चीफ जेस्टिस रहे, मैं भी दो-तिन बार मिला फिर बैंगलोर जाके नागराज जी उनको, वो उनके दूर के रिष्टेदार भी थे, उनको पूछा कि तुम न्याय समझ गयो क्या उससे में चीफ जेस्टिस टेर अंकटा चला है, सुप्रीम कोट के, वो बोले मुझे न्याय अभी तक समझ में नहीं आया, हम लोग फैसला देते है जज्ज्मेंट होता है, तो उसको तॉलना पड़ता है, यदि, क्यूंकि वो यदि एक कोट में सिंसियर जज्ज हो, सब में फरजिबारी होता ही है, सब को पता है, बट कभी, कुछ, एक हाथ में तक, उसमें भी अच्छे लोग होता ही है, उनको न्याय आयाय तॉलना जाती है, अस्तित्में याय वस्तू के रूप में क्या है, ये स्थिर कहा है, उसकी एक, ये लोग बोलते हैं, प्रिसिडेंट, इसके पहले जो हुआ, उसको सही मान लिया जाता है, मैरे पहले जिस जज्ज ने किया है, क्यूंकि उस ओफिस से वो महर लगके निकला, उसको स सारे प्रोफेशन में पुरिये हितलाब से काम चल जाता है, नियाई के अवशक्ता है नहीं है, धर्म के अवशक्ता है नहीं है, सत्य के अवशक्ता है नहीं है, अभी के शिक्षा, दर्शन में जितनी भी वस्तू हैं, वो नियाई धर्म सत्य से ही संबन देते हैं, चीक है इसलिए उसमें टाइम लगता है क्योंकि हमारे जीवन का या हमारे में अभ्यासी नहीं रहता उसको पकटने का तो मनन में हम क्या करेंगे आभास होता है तुलन होता है तो तुलन होता है न्याय न्याय धर्मा धर्म सत्या सत्य का किस आधार पर जो श्रवन किया है उसके आधार पर अपने में कोई तुलन होता ने क्योंकि उसके लिए वस्तू ही नहीं है यह समझ में आता है मनन करने के लिए श्रवन पूरवक्षी वस्तू मिलता है मैटर ही नहीं है या कोई मैटर होगा तो ये जो आपकी श्रवन की वस्तु है या तो वेदान से आएगा या बहुत धर्म से आएगा या आप अपना एक पकोड़ी बनाएंगे या मैं अपना एक पकोड़ी बनाऊंगा या दुनिया में जो चलती है वो रहेगा जो प्रचलन में है अभी जुनिया में प्रचलन में क्या है नहाए उसने मुझे मारा उसका गला गुट दो बदला लेने को नहाए बुलते है अभी फिर एक केस हो गया था और कोई आक आदमी एक महिला को 35 टुकडे में काड़ दिया तो उनके पिता जिया है कि उसको फासी की चाजा आए उन्जिस है ना उसको फासी की चाजा देनी चाहिए मीडिया वाले इतने टाइम पास लोग हैं उसके बाद मेरा न्यूस पेड़ फिर मैंने आपी हटा दी Microsoft की न्यूज एप थी उसमें से पता नहीं, अचानक पूरे भारत में लोग-लोग को काट के फेक रहे हैं, वो पूरुश ही फिर कानपूर में कोई काट के फेक दिया नौईडा में 12 टुकड़ो में काटा किसी ने 18 टुकड़ो में काटा वो बोलता है कि उसको देखके उप रिडित हुआ ठीक, तो जिसने काटा हूँ वो भी न्याई ही कर रहा है उसको लगता है किसे में दुकी हुआ अब मैं न्याई करूँगा, कैसे न्याई लूँगा 35 टुकड़ो करूँ उसको खटा ना एक आदमी काटके उसको फ्रिज में रखा आप यह आया था पेपर में, बहुत फेमस हुआ था तो यह न्याई का आधार एडि देखेंगे तो आधार भी ही ने हमारा कलपना ही न्याई है एक किसी दूसरे आदमी का कलपना न्याई है दर्शन शास्तुरों में, भारतिय दर्शन शास्तुरों में न्याई की चर्चा की गई है पर रंतु उसका तात्विक आधार स्पष्ट होता नहीं न्याई बोलके दर्शन ही है लेकिन उसमें यह वेभार न्याई की ने उसमें लाजिक की बात है तर्क, शैली की बात है निया आए उसके साथ वैशेशिक बोल के एक दर्शन है मनु धर्म शास्त्र में लिखा है निया है फिर इस शराया लौ है, इसलाम में गल्ती करने से कैसे ठीक करना है ऐसा, तो हर मानव ने इसको सोचा है कुल मिलाकर अपने लिए मुख्य मुद्धा क्या है यहाँ पर जो नाय धर्म सत्य लिखा है वो दर्शन में जो लिखा है, वो है इसलिए पहले आपको इसको इंस्टाल करना पड़ेगा इंस्टाल करते हैं ने इसको शोफटर का भाशा आगया मेरा computer पर किसी चीज को load करते हो न, app तो सब लोग download करते हो, सबी आदनी के पास smartphone है, और जा app download करते हो, वही installation है फिर वो खुलता है तो दर्शन के परिभाशे में इसको equivalent लेंगे, app को download करना बराबर श्रवन उसको चलाना बराबर मनन कोई सा चलता है मैं समझ गया, बराबर साक्षाथ का ठीक है? फिर आप दूसरों के लिए app बना कर देने लग गये, उसका मतलब अनुभाव ठीक है न? ऐसा मोटा मोटी है, एक sense आने के लिए बाद में मत बोलो, स्री राम बोला कि श्रवन फोन में download होता है मैं यह नहीं बोल रहा हूँ तो इसमें क्या लिखा है? पढ़ लेते हैं शास्त्रद्धिन से प्राप्त अर्थ ये तो शास्त्रद्धिन से प्राप्त अर्थ है किस रूप में है? भाशा रूपी समझ के रूप में है जैसे यहीं हम लोगों से कोई हमारा भाषा चीन लिया कोपड़ी में कोई जगह है उसको short circuit current मार देता है आप भाषा भूल गए आपके पास जो बचता है क्या बचेगा या मेरे पास क्या बचेगा शून नहीं कुछ नहीं है खाली हो जाएगा डबा हम अपने विचार बिना भाषा का रखी नहीं सकते बिना भाषा का विचार होता भी नहीं चीक है ना उसको आगे और देखेंगे इसलिए श्रवन का मतलब है भाषा रूपी समझ को स्वयम जानने तथा अप्रमानित करने के लिए तुलन करना यह जो भाषा है किनों ने लिखा है नागराजी ने लिखा है तो नागराजी का लिखा हुआ भाषा जो मद्यस दर्शन की रूप में है जो सच्चाई को इंगित करता है उस भाषा को सुन के उस भाषा के अर्थ में उस वस्तु का मैं आई उस वस्तु का मैं तुलन करता हूँ ये clear होता है तो इसको लिखा है तो ये करते करते finally क्या आएगा न्याए क्या है, धर्म क्या है, सत्य क्या है इसके निश्कर्ष में हम पहुंचेंगे एक conclusion में पहुंचेंगे अभी हमारे पास क्या है न्याए न्याए क्या है, बोलिए न्याए क्या है अनुकुलता मेरे अनुसार हो ओभे तृप्ती तो हम क्या मानेंगे, आप न्याए समझ गए नहीं समझे, फिर क्या बोले आप जो सुनें उसको बता है, वो श्रवन है आगे सोचेंगे नयाय क्या है सम्मन क्या है सम्मन को खोलोगे साथ में खोलेगा मूलियों का निर्वा खोलेंगे वो अठारा में खोलेगा उसके मूल में कौर कौन सा मूले है और फिर छे में खोलेगा उसके मूल में क्या चाहिए फिर विवेक खोलेगा नहीं पिर तीन नियम खोलेंगे फिर प्रतिव नियम के फिर पांच बाद आएंगे एना एक का पांचilation एक का थीन एक का चार एसे मिल के पांच हो तीन आट और चार बारा नियम है वेवार के नियम उसके बाद फिर स्वभाव के अधार पर सम्मन को पहचानना साथ सम्मन में ठाराव मूल ले उसमें से नौस्तापित नौस्षिष्ट फिर कुछ वृट्टी से, कुछ मन से कुछ चित्ट से, ऐसा वो बुरी चीज आपके अंदर एक स्ट्रक्चर बनेगी यह स्ट्रक्चर बनने की जो विदी है इसका नाम है शास्त्रद्धिन ठीक है ना तो यह कोई pen and paper है क्या इसमें correction करना मुझे, कुछ update हो गया इसका, इसका यह भी software अपडेट होता रहता ना, दो तिन साल में OS upgrade एक bug हैस में एक pen देदी जिए, sorry मेरे पास नहीं है paper हाँ, बस हो जाएगा यह page number क्या है 2, कुछ दिखे नहीं राज में page number मैंने लिखाए 5, okay कुछ नहीं है, minor वो है कुछ गलत नहीं है इतना है, आप यह सुनने से आप खड़े में गिरेंगा ऐसा नहीं होने वाला है बहुत minor कुछ कुछ होगा तो उसको केवल refinement की बात है यह जो लिखा है last dollar line इधर कलपनाशीलता में उसको हम पढ़ेंगे कलपनाशीलता में स्थापित के जगर स्थिर होना ठीक है ना stability, स्थापित का मतलब establishy हो गया तथा केंदरिकृत करना वो शब्दीता नहीं है, आगे भी use करेंगे तो मतलब तीव रिच्छा होना उसको प्राप्त करने के लिए मनन तो मनन में क्या करते हैं? जो श्रवन किया हुआ है उसको अपना कर देखते हैं कहां अपनाएंगे, अपने जीने में अपनाएंगे तो जीने में अभ्यास करना हूँ यह समझ माता है स्यास्त्रध्धन में हमको logic पकड़ में है तरक संगत विदी से हमको भाषा आ गई ठीक है ना? और मनन में हम क्या करेंगे? उसको अपनाएंगे जो हमने पढ़ा है उसको प्राप्त करने के लिए हम अपनाएंगे तब ही तो हम उसके जैसे बनेंगे नहीं तो मैं अलग और मैंने जो पढ़ा वो अलग ऐसा हो जाता है ठीक? यह जो मनन की हाँ परिभाशा है यह मध्यस दर्शन के अनुसार मनन है वेदान के दिश्टी से आप मनन को पढ़ेंगे तो कुछ मिलता जूलता रहेगा कुछ अलग भी रहेगा मेरे अनुसार तो इसमें जो भी डाउट या शंका मुक्ती जो होनी है हमको शास्तर दिन के ही स्टेज में होना पड़ेगा नागराजी जो कह रहे हैं वो सही है, गलत है, ऐसा है, वैसा है वो तो सीरियस श्रवन में उतरने के पहले ही होगा उसको हम बोलेंगे कि टेस्टिंग टेस्टिंग फेज में निकल जाएगा जैसा आपको गाड़ी खरीदना असकल क्या होता, सेकेंड गाड़ी बड़े-बड़े कंपणी बेच रहे है वो क्या करता है, वो आपको बोलता है तो हमने भी एक ट्राइक है से तो आप पैसा दे तो पहले वो बोलता, साथ दिन तुम रखो अच्छा ने लगा तो वापस दे तो पैसा वापस वो टेस्टिंग फेज है तो कोई दर्शन सही है कि नहीं इसमें अपने जिंदिगी लगाओं की नहीं बुद्धी लगाओं की नहीं समय लगाओं की नहीं और जा लगाओं की नहीं ये टेस्टिंग वाली फेस चलेगी, हर विक्तिका अलग होगा, आपका, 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 सबका अलग होगा, शंका मुक्ती हो गए, उसके बाद उसमें गुजगे, फिर जो पढ़ने की जो दिश्टी है, वो शंका से नहीं है, यह समझ में आता है, जैसा अभी लोग दोनो करते है, जो लिखा है हो, सजी है कि की रही है, यह भी सोचता है, बोलने वाले में फिर वो उंगली करता रहता है, कि यह गलत बोल रहा है, या उसको टेस्ट करते रहेगा, होता है ना इदर उसको पूछ के देखेगा, इसको यह आता है कि आब बाद में फिर वोही कुशन पूछ देखने को, उसको आता है कि नहीं, वो थोड़ी देर के बाद बदमाशी में जा सकता है, यदि sincerely को यह दि करता है तो वो मैंने testing के लिए है validity के लिए उसके लिए भी शास्त्र पढ़ना ही पड़ेगा सुनना पड़ेगा एक समय में हमको लगेगा यह पूरा है यह पर्याप्त है जिसको मैं करूंगा उसके बाद आपका वास्त्रविक प्रारम होगा मतब जो पहले किये हैं वो तो रहेगा ही कहीं दूलता तो नहीं है पर उसके बाद वास्त्रविक हमारी जो यात्रा है वो प्रारम होती है यह होगी इस वाले सत्र में भाशा दूलना अत्मक विज़ी से कम होगा सोचना अरिक करना पड़ेगा लाइन अरिक नहीं है तीक है तो यह करने से एक चीज मैंने जोड़ा है इसको अपडेट करके बेजूँगा घर जाके जीने में अपनास और अपनाना इससे क्या बनेगा न्याय क्या है धर्म क्या है इसका निशकर्ष बनेगा हमारे अंदर एक कन्क्लूजण बनेगा कि यह न्याय का सो रूप है यह धर्म का सो रूप है यह सत्य का सो रूप है उसके पहले क्या है रिक बैसिकली रिकॉर्डर है यह श्रावन का मतलब टेप रिकॉर्डिंग शास्तर अध्यन में मानों जुड़ता है फिर वो कम्पूटर नहीं कर सकता हूँ उसी को अभी AI बोल रहे है दो चीजों को जोड़ के बताना किसी कॉंटेक्स्ट को लेकर फिर कुछ बताना अभी एक नई एक प्रोग्रेम आई है AI का उसको चैट GPT बोलते एक दम रेज हो गया परसों के उसमें आया था कि अभी US में केस पोस्टेड है फॉर हीरिंग जो लॉयर है इसे AI बोट अभी लॉयर की वी जुरत नहीं है वो इतार डेटा लॉयर को तुम रटना पड़ता है न कौन से केस में उसके पूरी वो सौफ़टर आपने फीड कर दी पचास साल का उस पूरे स्टेट का पूरे जो केसिस है वो ठन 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 लाके दे देगा कीस के सौफ़ जज तो बेहोश हो जाएगा उससे जज कोई भी इतना याद थोड़ी रहता है उसको भी बोलना पड़ेगा रूख है और मैं अपने बाट में चेक करता हूँ तो याद तो ऐसा थीक है तो ये मनन में हम क्या करते हैं तो इसको पचाते हैं शास्त्र से अध्यन जो हमने किया जो हमारे अंदर आ गया उसको पचाते हैं पचाने का काम है मनन शास्त्र अध्यन में भी कुछ पचरा है बट उसको अल गोल बना रहे हैं यसे किछडी पकाना है पांच्छे चीजें चाहिए उसको लोड करना श्रवन दाल दाला, चावल दाला वो कितने अनुपात में डालना है वो भी श्रासर धन में आएगा फिर मिल के वो लगेगा कि कुछ है लेकिन पूरा नहीं है फिर उसको पकाया हमने पका के वो गोहल बन गया ठीक? ऐसा है किन मुस्तों का न्याय दर्म सत्य का तो ये क्या होगे? कलपना शिल्ता में स्थिर होगा, इसका मतलब हम बोलेंगे कि ये तीव रिच्छा हमारी बन गई इंटेंस डिजायर फिर ये जाता है साक्षातकार के लिए क्या जाता है? इसमें से जो वस्तू है साक्षातकार योग्य है, वही साक्षातकार के लिए जाएंगी तो मनन में एक बड़ा काम होता है ये पैचानना की साक्षातकार की वस्तू क्या है? या शास्त्रे दिन के अंत में हमो करेंगे, या शुरुआत से शोचेंगे और वो जीरे-जीरे स्थिर होगा हमारे अंदर की साक्षातकार की वस्तू क्या है? क्योंकि वस्तू क्या है वो क्लियर हुए बिना साक्षातकार होगी? क्या लगता आपको? जैसे शादी में साक्षातकार होता है ना पतनी के साथ ठीके ना? मैं आदमी से विवा करूँगा की महिला से करूँगा की गाहे से करूँगा की बहस से करूँगा ये क्लियर ही नहीं है तो विवा हो पाएगा होगा सक्षाथकार अभी उसको सक्षाथकार बोलते हैं ना इंटर्वियू को आमने सामने आन्वा आपको साक्षातकार के लिए बुलाए जाता है रूप को देखने को साक्षातकार मानते है ठीक है आपको क्लियर ही नहीं है किस एंटिटी से साक्षातकार होना है वो कैसा होगा मैं मिलने जा रहा हूँ किसको वो पता नहीं है किसी को तुम मिलूंगा मिल पाओगे वो सामने आभी गया तो आप पैचाननी नहीं पाएंगे क्यू için आपको पता ही नहीं किसी को पैचानना था बराबर तो मनन पूरवक हम साक्षातकार की वस्तू इसका नाम है जानने-मानने की वस्तू और जीने की वस्तू, पहचानना निर्वा करने की वस्तू इसको विवेचना पूरवक हम तै कर पाते हैं इसमें हमारा मन स्थिर होता है फिर वो साक्षातकार होता है साक्षातकार के लिए और एक शब्द है प्रतीती क्या प्रतीती होना है? ज्याय धर्म सत्य प्रतीती होना है जो वस्तुए हैं दूसरा भाशा इसके लिए दिया है तदाकार होना ये तदाकार होने का प्रारंब है तद आकार तद का मतलब सचाई सचाई के स्वरूप में कल्पना शिल्टा हो जाना ही तदाकार ऐसा कहा है इस सारी चीज़ें आपको समादों में मिलेगी जब भी वो ऐसा नहीं है अभी तक मैंने अपना कुछ बोला नहीं है ऐसा मैं मानता हूँ तो रूप गुंड सवाधरम के संयुक्त रूप में सक्षातकार होता है ऐसा लिखा है एक मिनिट में एक सकेंड डिस्ट्राक्ट हो गया मैं यह सोच रहा हूँ कि इसके हाइट को बढ़ाने का कुछ जुगार है क्या कुछ सोचो वो चोटा तक यह देना हाँ वो देखर देखिए कुछ भी कि बार बार मेरे को जुकना पड़ रहा है हाँ ठीक है बढ़ी है यह शांदार हो गया बास धन्यवाद उन यूज रिडर होते ना ऐसा लगता है कि कैमरा को देखकर बोलना है वो पीछे स्क्रीन होता है ऐसे ही तो साक्षातकार के लिए परिवाशा है अस्तित में नाम से इंगित वस्तू स्पष्ट होना या स्विकार होना दूसरा एक भाषा आया है अध्यन पूरक स्वाइम में हुई स्विकृति के अनुरूप अस्तित में वास्तविक्ताओं के साथ तदाकार होना तो ये जो स्विक्रिती हुई है हमारे अंदर ये श्रवन और मनन पूरोक हुई है या मनन पूरोक हुई है वही आगे जाके साक्षातकार के लिए जाएगा साक्षातकार योग्य वस्तू है जो साक्षातकार योग्य वस्तू नहीं है वो जीने तक ही रह जाएगा क्या करने तक ही रह जाएगा उधारण के रूप में ये जो प्रोजेक्टर है ये कैसे चलता है इसके नियान साक्षात कार के वस्तू नहीं है जानने मानने के वस्तू नहीं है तो मनन में एक बड़ा एक चीज होता है हमको करने के लिए कि जानने मानने की बस्तू और पहचानने निर्वा करने की बस्तू को हम क्लियर कर लें जैसे साक्षात कार होता है वैसे वैसे मैं जीवन कृया की ड्रॉइंग नहीं बना रहा हूँ आपके मना पटल में होगा, मान लेंगे छे मेना होगा आपको, छे मेना होगा आके तो जीवन करेया याद है ना बुद्धी चित है, दिखता है ना सामने मन रिति चित, बुद्धी आत्मा की लिखना है यहाद है, आस्वादन तुलन, चिंतन, भोध, अनुभाव इदर चायन उसके उपर विशलेशन के उपर उसके उपर संकल्प चितरन के उपर संकल्प के उपर प्रामाने लिख लेता है उपर नीचे कुछ होता नहीं बोड़ पर है उपर नीचे है ऐसे नहीं कि आपके नाग के पास सक्षातकार है और होट के पास आस्वादन है और खोपड़ी मनुभव है ऐसा कल बना करना ठीक नहीं रहेगा यह हमारा एकसे स्पेस है, इसमें हमें बना लेते हैं इसको तो मैं मिटा सकता हूँ, इसका काम हो गया कल यह भूमिका के लिए थी यह कोने में बना लेते हैं कल यह हमारा एकसे स्वादन है आस्वादन स्थिटी में चैन गती में तुलन प्रामा निक्ता तो यह हो गया, इसका नाम है यह कल ग्रीन था ना, आठ ब्लू हो गया दूसरा है, उशी में डाल दिया इसे को गोलते हैं, मिक्सिंग कली इतना सारा हम बात किये, दर्शन, मिक्सने करना, पेन ही मिक्स कर ले रहें इसका नाम है शक्ति तीके ना, यह प्रत्या वर्तन स्थिती करिया, परा वर्तन बराबर गति करिया तो प्रामा निक्ता करिया का नाम यह शक्ति है प्रमान, संकल्प का नाम है मैं अलग कलर में इसले लिख रहा हूं ताकि एक गति करिया है, दूसरा उसका शक्ति है यह उसका नाम है ताकि वो भी हमारे मनपटल में ठीक से बैठे और जो बल है एक सेट यह है ठीक है जिसको साड़े चार करिया बोल रहे है वो इत्ते में समा जाता है ठीक है जैसे अभी आप आसादन कर रहे हो तो यह क्या है रुच्वी मुलक, मूले मुलक की लक्ष मुलक हाँ, अभी जो हम यहाँ बैठके लक्षे के पक्ष में है अब पूरा लक्षे हो गया नहीं हुआ, बताना कटिन है लक्षे के पक्ष में है, ठीक तो हम जो भी अध्यनवीरी के बारे में बात करेंगे, इतने में होगा सारा यहाँ से लेकर 48 पेश का जो भी है और रोज और अठाने, सारा इसमें समा जाएगा पूरी दर्शन, बाद, शास्त, समविधान समाधी, सैयम सब इसी के अंजर हो रहा है यह जो सारे चार क्रिया है इसमें ग्यानी भी है, विज्यानी भी है, अग्यानी भी है ठीक है, हम जो साक्षातकार की बात कर रहे है यह इससे परे की बात पहले अध्यन को कर लेंगे, उसके बाद समाधी में आएगे तो ये साक्षातकार अभी साक्षातकार होता है चिंतन शेत्र में तो आप पीछे रेफर कर सकते हैं तो चिंतन शेत्र में साक्षातकार होने का मतलब क्या है चित्र का प्रत्यावर्तन हो रहा है उसके पहले चित्र का प्रत्यावर्तन होता नहीं चित्व में ही अस्टित्व में मैंने जो मूल वास्तविकता है इसको भी पहचानने की ताकत रहती है और प्रयोजनों का चिंतन कर पाता है इसलिए चित्रन के सर्थ पर प्रयोजन स्थिर होता नहीं हमारी जिन्दगी या जीने का जो प्रयोजन है वो सिर नहीं हो पाता है तो श्रवन जब हम कर रहे हैं तो क्या हो रहा है इसमें हैंगे डाइग्राम आगे है एक मिनिट नहीं मतलब मैं इसी में रौ कर रहा था मेरे को तीन साल हो गया ये पढ़ा के एक सेकेड इसमें क्या है मैं भूल गया यह notes का जो flow है तो श्रवन में क्या हो रहा है बाहर से जो सूचना है वो हमारे अंदर आ रही है यह ना यह कान है यह आपका आँक है जो भी ठीक बाहर की सूचना brain पर पर पॉंच के वहां से जीवन में अप्टेक हो रहा है तो भाषा जो है अर्थ में translate होता है मन में वो जो अर्थ है उसको चित्र ग्रहन कर लेता है खीच लेता उपर इसका नाम है श्रवन होना ठीक है ना तो श्रवन में क्या हो रहा है इसलिए हम कहेंगे श्रवन में भास होता है तो मन और रित्ती के योगफल में भास होता है और वो पहुंचता है चित्त तक तो श्रवन की जो स्टोरेज है ये चित्त में होती है फिर मनन में तो श्रवन में भी आंचिक रूप में आभास होई रहा है लेकिन आभास की जो पूर्णता है ये मनन प्रक्रिया में हो रही है तो मनन में क्या हो रहा है श्रवन में न्याय धर्म सत्य रूपी वस्तू हमने लोड किया पूरा दर्शन और उस पर सोच विचार किया फिर उसको प्राप्त करने के लिए हमारे अंदर प्रात्मिक्ता बनती है तो न्याय धर्म सत्य रूपी वस्तू की प्रात्मिक्ता बढ़ जाती है किसी के अनुसार जीना इसको कहेंगे जीवन मुलक जीना जो रुचिय मुलक है वो जब चितरन में रहता है तो उसके अनुरूप जीने के लिए जीवन को बात दे करता है वरित्ती और मन को वो है शरीर मुलक जीना उसकी भी तीवरिच्छा होती है बिना तीवरिच्छा का कोई भी आदमियास तक कुछ भी नहीं किया जो भी कुछ किया खड़ा किया बढ़ा किया वो तीवरिच्छा बुर्वकी किया बाकी जो ऐसे पड़ा है वो कोई किसी वस्तु का तीव रिच्छा ही नहीं हुआ तो बहुत सारे लोग पूरी जिंदिगी निकाल देते हैं एक भी तीव रिच्छा उनका ठीक से हो यह नहीं पाता है जहां दोड़ रहें वही पर दोड़ते हैं हम लोग जब पहली बार जॉब मिला था तो पहला सैलरी मिला मुझे कई वर्ष पहले 1999 में 10,440 रुबे हाथ में आए पहला सैलरी तो उसको लेकर क्या करेंगे तो हमारे 2-3 मित्र बॉंबे में काम कर रहें तो मैं पहली बार बॉंबे गया लोकल ट्रेंड से गए हम लोग डादर स्टेशन है के वहाँ उतरे और वहाँ से मेरे आगे बढ़ने का हिमत ही नहीं हुआ इतनी भीड थी तो वहाँ पर मुझे लगा कि यहाँ तो सोचना है नहीं पड़ता है मांसिक रूप में भी हमारे साथ यही होता है अधिकांश भीड के साथ हम भेह जाते हैं हमको लगता है मैं अपना कर रहा हूँ बट उसके श्रोत या इंपुट को जी देखेंगे तो कहीं से आया रहता है दर्शन भी वैसे ही है बाहर से ही आ रहा है इसलिए दर्शन पूरा है की नहीं और यह सब को हमको शैनित करना चाहिए आगे हम उसको और देखेंगे वो सब अध्यनमिदी के पहले ही है उसको कल मैंने रखा था दर्शन को वो करने के लिए एक तो दर्शन सार्भौंग है की नहीं यूनिवर्सल सार्वकालिक है की नहीं पेरेनियल समझा सकती है की नहीं लॉजिकल या रैशनल जीने में आता है की नहीं लिवबल येना हुमन हैपिनेस से जुड़ाएं जीने में आएगा मतलब मनिश्य के सुक्ष से जुड़ता है और संपूर्ण है की नहीं कॉम्प्लीट येना या कॉम्प्रिहंसिज ये चेक करना चाहिए दर्शन को इतने पैरमीटर्स हैं इसको चेक करने के लिए ठीक है ये पांच चीज़ है हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख दिया मैं पहले इसको इंग्लिश में सोचा था फिर इसलिए इंग्लिश आला अभी हम कुछ पढ़ते हैं ये सब कुछ सोचते हैं नहीं ऐसे ही ले लेते हैं अंदर कुछ भी पढ़ते हैं अंदर घुज जाता है ठीक है तो ये हो गया मनन मनन में क्या हुआ न्याय धर्म सत्य रुपी वस्तू जो हमने श्रवन किया है उस पे हम मनन करेंगे मनन करने से क्या होगा उत्तुलन पूरक उसका निश्कर्ष बनेगा फिर उसको प्राप्त करने के लिए हमारे अंदर प्रात्मिक्ता बनती है हमारे अंदर मतलब जीवन में चित में वृत्ती में तो जो शरीर मुलक जीने के लिए जो भी वो था हमारा उर्जा को बहिर गमन हो रहा था वो जीवन से समंदित वस्तूओं को समझने के लिए था था मानवियता से समंदित वस्तूओं के लिए बन जाता है ये होने से चित्त का प्रत्यावरतन होता है ठीक कुछ बेच रहा है कोई तो इसका नाम है साक्षातकार जैसी चित्य में साक्षातकार हुआ वो बुद्धी में स्विकार हो जाता है इस घटना का नाम है प्रतीती स्विकार होके निष्ठा के रूप में होके फिर आता है इसको कह रहे हैं अध्यन ये जो हुआ इस रेजन में, this is called अध्यन या निरिध्यासन, तो श्रवन मानन निरिध्यासन ठीक है, इसमें बुद्धी का बुद्धी के दो ब्रांच बना दूँगा, एक जो ब्रांच है बुद्धी का और लेट आप से संकल्ब के दो ब्रांच यह न दो भाग, दो क्रिया यह आधा क्रिया बुद्धी का जुड़ जाता है वो ही वहाँ पर लिखा है यह एक बार होने के बाद पुना होता है पुना होता है, होते होते एक जगह यह स्थापित हो गया या स्थिर हो गया, इसका नाम है अव धरना अवधारना के बाद बुद्धी में बोध होता है मतलब बुद्धी का प्रत्यावरतन होता है इसका नाम है पूर्ण बोध अवधारना स्थिप्स को लिखेंगे, दोई कलर के पेन है दोई है की है और है ही नहीं, यहाँ तो पेनी खतम हो गया नहीं है ठीक है नहीं जी, कोई दिकत नहीं कुछ नहीं हो, आपको विजुलाइजेशन में इजी पड़ेगा बाकी कुछ नहीं छोड़ी देर में इतने शब्द हो जाएंगे तो उसको तो नमबर एक में श्रवन, मनन, निरिध्यासन और आउधारना इकी स्टेज है, उसी के परिपक्व स्टेज का नाम है आउधारना बोध और आत्मा का प्रत्यावादन बराबर अनुभव ये पूरी अध्यन है तो जिसको हम अध्यन कह रहे हैं, ये बोध तक अध्यन है या आउधारना तक अध्यन है उसके बाद अनुभव है, अनुभव अध्यन नहीं है तो इसी को यहाँ पर लिखा है आउधारणा तो आउधारणा के अंडर ब्रैकेट लिखा है अध्यन बोध या अध्यन बिडी से बोध तो क्या अध्यन बोध होना है? स्वभाव धर्म संबंदित वस्वों का बोध होना है तो न्याय धर्म सत्य में से न्याय और धर्म श्रीक सस्पष्ट होता है अवधरना में तो यहां पर लिखा है क्रमिक साक्षातकार का बुद्धी में स्विकार होना या जान या जमा होना तो आवधरना बराबर अध्यन बोद बराबर प्रतीती होते आवधरना होता है तो जो भी चित्त में जो साक्षातकार होता है वो बुद्धी में जाके पूश्ट होता है या स्थिर होता है या जमा होता है ये सारी भाषा यी है इसका नाम है आवधरना फिर बुद्धी का प्रत्यावरतन होता है तो उसका नाम है सत्यबोद या जीवन बोद इसको यहां अंड़ ब्राकेट यहां जगन नहीं थी तो ब्लू में यहां लिका है जानने मानने का संतुलेन बिंदू का नाम है बोद उसके बाद आत्मा का प्रत्यावरतन होता है उस घटना का नाम है अनुभा या अनुभूति इसको मानव अनुभा दर्शन में हम सभी लोग पड़े हैं ब्रह्मानु भूति नाम दिया है तो धर्म की अनुभूति होती है यह धर्म और सत्य का अनुभा होता है जिसका नाम दिया है जानने मानने का ट्रिप्टि बिंदू तो इसी को बोलेंगे सहस्थित में अनुभा थ किसी को कुछ query हो कुछ है तो हम पैरे कर लेंगे तो अच्छा ये भी एक page है क्या है इसमें कि तो इसको थोड़ा फिर next में expand किया है पहले इस क्रम में कोई वह है तो बताईए फस्ट वाले page में मैं पॉस ले लेता हूँ आप लोग तोड़ा सा मंधन कीजिए इस पर वैसे अभी हम वो screen भी कल explore कर सकते है यह और बढ़ा है तो में थोड़ा शाहिद viewing size बढ़ेगा और clarity भी अच्छी होगी क्यूंकि मैं सीधे board जो भी लिखना इस तरफ लिख रहा हूँ इस क्रम में किसी को कुछ वो करना है break के बाद वो screen ट्राइ कर सकते हैं देखते हैं दोनों में से ज़्यादा अच्छा क्या है TV बहुत छोटा है वो जो नया screen लिया है परदा परदा हाँ नहीं इधर ही रख देंगे हाँ ठीक है इधर ही रख सकते हैं एक आधा काफी इसमें लिखा है जो additional एक table में बना दे इतना परयाप्त है वो जब हापुड में लिया था तो उसी के बीश्वर में लिखता था अब की बार लग रहा है उसके आवश्यक्ता बहुत नहीं होगी मूँ से बता देंगे इस करम में किसी को कुछ शास्त्र अध्यन बराबर श्रवन मनन साक्षातकार साक्षातकार का सिर होना बराबर आधारना एध्यन बोध फिर बुद्धी का परत्यावरतन उसका नाम है दूसी को नाम लिखा है सत्य बोध जीवन बोध उसके बाद आत्मा का प्रत्यावरतन बराबर अनुभव प्रत्यक में क्या होता है यहाँ पर छोटा ओर्विव दिया है प्रक्रिया का अवलोकन बात का स्टेज मतलब है निदियासन या साक्षातकार आधारना शेतर का ही प्रारम है हाँ पर जितना बोध के लिए जितनी वस्तु है अवशक है अबुद्धी में वो पुरा हुआ नहीं रहता है उसमें वो होने के बाद उसकी जो स्थिर्टा की बिंडू उसका नाम है अधारना यहाँ पर लिखा है क्या स्थिर होना यह लिखा है उसके पहले स्थिर्टा नहीं रहती है इंस्टेबिलिटी रहती है किसके तुलना में बोध के तुलना में वो इंस्टेबल है और यहाँ काफी स्थिर है जैसे अभी आप इधर अनुमो शिविर के दिन सब लोग अपना पता रहे थे पहले से स्थिर तब बढ़ गई सब लोग बोले न क्या माने आउधार ना हो गया माने, मान सकते है कोई दिक्कत नहीं है हम कैसे बोले किसी को माने नहीं माने पर ये जो स्थिर होना है ये यहां से बोला जा रहा है कि ये स्थिर है और हम जो स्थिर बोलने हों बोलने है पहले बिल्कुल ही आवारा पशू था अब थोड़ा ठीक है नागराजी बोलते थे आवारा पशू अच्छा शब्द है अभी आदमी आवारा पशु जैसे घूमता है घूम रहा है कहीं भी मूँ मार रहा है कुछ भी खा रहा है दख के खा रहा है तो वो एक लाइन में तो लगा कुछ दिशा तो मिली ठीक है न उचके दूलना में स्थिर्ता है तो स्थिर्ता के ही श्रेणी है ये दिग्रीज और स्टेबिलिटी तो आवधारना और सक्षातकार दोनों एकी है वो ही जब एक स्टेज में जाके परयाब सक्षातकार हो के जीवन उसके नुरूप हो जाता है उसको बोल रहे हैं आवधारना साक्षातकार का ही जो परिपक्व स्टेज है उसका नाम है आवधारना इसके बाद बोध इसलिए आवधारना को लिखा है अध्यन बोध फिर पूर्न बोध जब आप दर्शन को पढ़ेंगे मतलब अभी जो पढ़े होंगे तो बोध शब्दाया होगा तो उस समय आपको तै करना पड़ता है कि वो मने पूर्ण बोध को इंगित करने कि अध्यन बोध को इंगित करने बई आधारना में एक टुक आता है जानना मानना पहचानना को अधारना बोले ऐसे अगर के जानना मानना और पहचानना उसको अधारना बोले आएक जगा परिभाशा शरीकता में हां तो question क्या है उसमें निर्वा करना अला क्यों नहीं दे रहे हैं उसमें वो समझ नहीं आ रहे हैं आधारना के स्थिती को देखेंगे तो वो जीवन के उसक्रिया में हो रहे हैं निर्वाश शरीर के साथ होता है यह समझने के अर्श में कह रहे हैं यह दस-पचास हो रहा है ना यह टाइम गलत बता रहा है खोटीक कर देते हैं बढ़िया ठीक अब टाइम देखने के लिए मुझे उदर ने दे हाँ वो रियालिटी का अप्रक्सिमेशन हो जाएगा हमारे अंदर और उसे हम कन्विन्स भी होंगे श्रवन भी एक बहुत पावर्फुल स्टेट है इस दी दर्शन पूरा है चाहे मत्यस दर्शन हो किसी भी दर्शन हो आई डिदर स्टाटिंग एवरी भास एक समाधान है अभास एक समाधान है प्रतिती समाधान का एक्स्तर है बोद समाधान है अनुभा अन्तिम समाधान है These are gradations of Samadhan, gradations of Sukh, gradations of Clarity, degrees actually. जानने मानने का शुरुवात जो है वो साक्षातकार से होता है. ठीक है न? यह इधर आपने जो भी कहा. जानने मानने का जो शुरुवात है वो साक्षातकार से होता है. ठीक है? बोध में उसका संतुलन बिंदु होता है जानना मानना का जानना मानना हुआ तो पैचाने का भी पैचाने का तो निर्वा भी करेगा जो भी होगा जीवन में मन भी होगा वृति भी होगा चित भी होगा श्रवन जाके जहां डेपोसिट होता है उसका वो चितरन मनन मनन भी जो करेंगे वो वृति और चित दोनों लगेगा उसमें और शास्तिराद में करते हैं उसमें भी वृति और चित दोनों लगेगा लेकिन वो होने के लिए मन का प्रत्यावरतन आवश्चक है मन और प्रित्ति के योगफल में भास होना वो आवश्चक है वो होने से ही श्रवन होगा उसमें यह कम बेसी है या अधुड़ा है तो नहीं होता ठीक से जितना अनुश में होता उतना समझावा मानता है दो अलग-अलग नंबर में दिया है है एकी वस्तू इसी के स्थिर्था का पॉइंट का नाम है साक्षाद कर ठीक है ना जानना मानना हाँ बुद्धी में होता है सित्र से शुरुआत होता है साक्षाद कर बहिए जब साक्षाद कर साक्षाद कर पूरा होने तक मनन चलता रहेगा मनन करिया साक्षाद कर सब का साक्षाद कर पूरा होने तक चलता रहेगा हाँ मनन चलता रहेगा आउधारना के बाद भी मनन होगा और साक्षातकार के पुर्व मतलब सरवन कम्प्लीट हो जाएगा कम्प्लीट होने के बाद से मनन इस्टार्ट और उसके बाद साक्षातकार बोत के बाद भी मनन होगा अनुवा के बाद भी मनन होगा वो प्रमानित करने के लिए मनन होगा यह उसको प्राप्त करने के लिए मनन करेगा उसका सोच जारी है वो दर्शन में कहीं अलग से लिखा नहीं है कुछ लोग हम लोग कर रहे हैं By the time we finish our शास्तर then we'll have the answer कुछ ब्राड इंडिकेटर्स को पैशान सकते हैं सक्षातकार के अधारना के बोट के और अनुभा के नहीं सक्षातकार होता है तो साथ साथ बुद्धी में वो प्रतीत होते जाता है वो प्रासेस नहीं है वो वो आपने आप होता है शित्त में जैसे ही सक्षातकार हुआ आपने आप इंपि बुदी में स्विखार हो जाएगा इस घरना का नाम है प्रतिती छित्र का साक्षात कार प्लश बुदी में स्विकृती इस इकल टू प्रतिती वही अध्यन बोद का शुरुआत है बुद्धी का जो शेत्र है वो भर रहा है वस्तों से ठीक है ना आवास। उसमें मन का भास समाहित है। वैसे ही वृत्ति और चित्त और बुद्धी के योगफल में प्रतिती। उसमें चित्त में सक्षातकार भी हो रहा है। बुद्धी में भी स्विकार हो रहा है। इसके अत्मा का नाम है प्रतिती। और वैसे ही बुद्धी और आत्मा क योगफल में अनुभवती बुद्धी में तो बहुत होई रहा है और आत्मा भी उसका दिश्टा बना हुआ है यह अनुभव फिर आत्मा में यह उसके साथ आत्मा का प्रत्यावर्ट बना बना अनुभव बैया जो मनन करते रहेंगे वो साक्षातकार के लिए जब उसको प्रैक्टिस करते करते होगा तब आशरन में लाते लाते साक्षातकार होगा कि ऐसी पस तर का को सोचते सोचते नहीं होगा दोनों करना पड़ेगा तर को भी सुचना पड़ेगा, प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा, उसको आगे देखेंगे ने, दर्शन में जितनी चीज़ें लिखी हैं, एक भी रूची मुलक नहीं है कहीं ने लिखाया समोसा खाओ शरीर का हाँ, जो दर्शन में हमको सुचना जो मिल रही है है ना, वो तो न्याए धर्म सत्य या मूल या लक्श मूलक समन देती है मगर लेकिन परण तो हमारे अंदर जो देखने की जो दृष्टी है तीक है, वो यह जी रुची मूलक है तो हम अपने अनुकूलता को डूड़नेंगे उस सुचना में भी मेरे को जो हाँ टक्षीट लगता है जैसे मान लेते हैं, मैं कोई धर्म को मानता हूँ या पहले से कोई एक दर्शन, कोई फिलासोफी को पढ़ा हूँ जैना कुछ पढ़ा हूँ, सोचा हूँ, मेरे अंदर कुछ मानता है, बन गई स्विकर्टी के रूप में, अब वो मेरी परस्नालिटी का मतलब स्वर रूप हो गया है या ले लेता है अब इस सुचना को मैं जब सुनूगा उसमें सो, मुझे तो ठीक लगता, उसको लूँगा जो ठीक ने लगता हूँ, सो रिजएक कर दोगा ये रुचि मुलक विजी से सुनना हुआ अच्छा लगने के दिश्टी से रुच्छ मुलक विजी से जी सुनता है, तो जैसे लिखा है या उसकी जैसी तातपरी है, उस विजी शाम सुनेंगे फिर किस्से सुन रहे हैं, उसके परती हमारा क्या भाव हो भी रहता है हाँ, जो बोलने वाला है उसको नहीं पता, यह मुझे उससे ज़्यादा पता है यह मुझे पसंद नहीं है, यह मान कर सुनेंगे, तो कुछ नहीं घुसेगा क्योंकि उसी में लगाए ना मन तो यहाँ पर एड़ी देखेंगे, तो इसको थोड़ा सा खोला है इदा इसके बाद क्या लिखा है, एक मिनिट में देख लो, नोट्स में विचलेशन, तो अवलोकन यहाँ तक है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे में लिखा है तीक है, यह तीन और चार को मैं कम्मेंड कर देता हूं ताकि कन्फूशन नहीं रहे वही यहाँ लिखा है, वरियता थी और इच्छा ही वरियता है यह परिभाषा कहीं लिखा नहीं है, आपने किसी सो सुना है यह किसी समात से बोल रहे है परिशे शिविर में श्रवन मनन के बारे में कोई बात ही नहीं करता होगा कोई पूछे गा तो बताएंगा अधी कांस आत्मी वहां तक पूंचता है नहीं है परिचेशिवर मैं आज तक एक आत्मी को नहीं मिला जो अध्यान कैसे करना है ये परिचेशिवर में पूछे इसका ये भी हो सकता है कि हमारे परिशेशिवर ऐसे question पैदा करने के लिए designed ही नहीं है है ना वो साड़ी घोडी लटका आपको उसी में चले जाता है आदमी को इंट्रेस्टी नहीं है ना बेहुश हो जाएगा अभी आदमी क्या है साड़ी देखता है गाड़ी देखता है गोड़ा देखता है कुछ करता है confusion है ठीक है कहीं तो सुने हो परिशेशिवर में तो नहीं होगा और पुसक में भी ने लिखा है ठीक है ना कहीं ये जो अंतराल है कोई आया होगा वो ठीक है तो पठन या श्रवन में देरी हम देखेंगे पहले में तो इसको यहाँ पर ऐसे चितरित किया है भास का पूरा होना तथा आभास प्रारम हो जाना तो अर्थ और तर्क दोनों मिठता है लिखा हुआ को समझना ये बराबर श्रवन तो श्रवन को लिखा है कलपना शीलता के लिए निर्देशी का है भाषा आपको डाइरेक्शन देता है आप यहाँ से गाड़ी चला के राइपूर जारो बीच में लिखा रहता है रेटायर विड डिगनिटी समान पूरोग रेटायर हो जा हुआ वह आपको निर्देश दे रहा है कि रेटायर्मेंट के बाद तुम अपना डिगनिटी बना के रखो इसका मतलब HDFC का इंशुरेंस पॉलिसी अभी खरीद लेना यह निर्देशी का है एक आदमे आईस क्रीम खा रहा है उसका आईस क्रीम टपा कर रहा है उसके मूँसे वो भी एक निर्देशी का है कि मेरे मूँसे भी एस सटप के इंसेप्शन बोलते है उसको ना वो इंसेप्शन करा रहा है इसको करके हम चाय के लिए चले जाते है तो यह कलतना शिलता के लिए निर्देशी का हो गया तो इसमें हम क्या करते हैं दो चीज करते हैं एक तो शब्दों को छाटते हैं भाशा की जो पूरी structure है शास्तरध्यन का एक बड़ा भाग है भाशा को समझना भाशा ग्यान होना ये दर्शन से हमको ग्यान तो होगा कभी हम विद्वान तो बनी सकते हैं भाशा का इसमें जो भाशा की रचना है अपूर है तो भाशा की structure को समझना फिर एक वाग क्या आता है उसको लिखा है आनेक भाशा उनको एक ही अर्थों में केंदर कृत करना या उसमें उसमें अंतर संबंदों को समझना एक अर्थ में आने एक सूत्रों में अंतर सम्मन्दों को समझना जैसे अभी आप पूछते है श्रवन में क्या होता है फिर मनन में क्या होता है फिर भास में मन और वित्ती में क्या हुआ और चित्त में क्या हुआ तो क्या है भास एक शब्द है उस शब्द के अर्थ को समझने के लिए मन को भी लाना पढ़ रहा है वृत्ति को भी लाना पढ़ रहा है शित्त को भी लाना पढ़ रहा है फिर इसमें क्या हुआ उसमें क्या हुआ उसमें क्या हुआ यह समझ में आता है तो मनन एक शब्द है उसको मैंने श्रवन किया, बृत्ती एक शब्दे उसको मैंने श्रवन किया, इन दोनों में अंतरसंबंदों को देख रहा हूँ, तो ऐसे अने एक link list, linking, cross references, करते-करते एक समय में बढ़िया आपका spider का बेब आ जाएगा, पूरा, दर्शन का भी और दर्शन से इंगित वस्तू का भी, उसके विले क्या होगा, आपका टूटा रहेगा, third orbit टूटा है, चौथ orbit टूटा, यहां से यहां की line ने बनी, यहां से यहां की line ने बनी, इसको मैंने गलत सोच लिया, यह न, हाट पटा से लगेगा आपका, spider, spider क्या बोलते हैं उसको, चिपकली नहीं क्या, वो मक्ड़ा, मक्ड़े का जाल, बट यह, वो 2D में रहता है, यह मक्ड़े का जाल, ऐसा hologram, spherical है, दर्शन, ऐसा है, यहां से शुरू करो, नियंतरन मिलेगा, नियंतरन से करो, संतुलन मिलेगा, संतुलन से शुरू करो, व्यापकुस्तु मिलेगा, वापपवज फिर नियंतरन हो जाएगा, इधर से करो, संबहुतन करो, तो समयों को पैचान, उसमें जाओ तो प्रयोजन, प्रयोजन कहा समझ में आता है, तो चिन्तन शेत्र में समझ में आता है, एना Maczeptan कैसा होगा, मनन पुरोः होगा, मनन के लिए क्या करना है, श्रवन होगा, ऐसा बूँ जाएगा, यह पूरा जो है ए रूप में भाशा का जाल ऐसा बना है एक तंतर होता आप देखें तंतर श्री यंतर लिखा रहे तो उस पे श्री यंतर से आभी कुछ लोग उसके नीचे शूबलाब लिख देते वो उपासना के लिए यंतर है उसको सौल करना पड़ता है तो एक यंतर के रूप में बनेगा ठीक है अभी चाई पी लेते है आपस आएंगे इसको ये गती ठीक है इतने ही स्पीड से हम चलेंगे इसमें जल्दी करके कुछ होगा नहीं इस गती से हम जहां तक पहुंचें वो ही हमारा शिवर पूरा हो जाएगा ठीक है अभी इस लोग थे अमेरिका से आये थे सारे भारतिया थे लेकिन अमेरिकन बॉन कुछ यंग लोग थे 20 से 28 साल एक अस्टेलिया के एक लड़की थी उसके साथ कोई लड़का था न्यूजिलेंड का हो गया इस बात को 2011 की बात है तो 11 वर्श हो गया इस बात को तो ब्रेक हुआ मैं वापस आया और मैंने कहा कि जैसे हम लोग बात कर रहे थे तो एक लड़की का हाथ उठा बोला हम कहां डिसकस कर रहे हैं कि आप लोग इधर मुझे सुनने आया हो कि मैं इधर आपको सुनने आया हूँ यह हम एक दूसरे को सुनने आया है यह डिसाइड हो जाए उसके बाद हम शिविर आगे बढ़ाएंगे क्यूंकि उनका एक मैने का वो इंडिया का कोई टूर होता है उसमें इनों ने पांस दिन का एक शिविर गुसेड दिया और वो परिशे शिविर होता अपने विजी से उस समय भी मैं अपने हिसाब से लेता था तो यह हम देख सकते हैं कि पठन से श्रवन होता है जो भी मैं पढ़ता हूँ श्रवन हो जाता यह अवशक नहीं है आखों के सामने से निकल जाता है इसलिए सेकंड टाइम पढ़ने से लगता ही कि यह पिछले बार मैंने ध्यान नहीं दिया था पढ़ा रहता है श्रवन नहीं हुआ रहता है तीसरे बार पढ़ने से और एक शीज जूरती है या जिन परिष्टितियों से आप गुजरे है उस पर आपका कोई एक इच्छा या कोई कल्पना बनी रहती है उससे हम प्रारम करते हैं तो फिजिक्स पढ़ाओ आदमी अस्तित दर्शन से प्रारम करेगा सोशलोजी का आदमी नहाए और धर्म से प्रारम करेगा जो वेदान दर्शन टाइप की चीज़ें पढ़ाया आदमी वो फिर तत्तों को सोचेगा खुल मिलाकर सबको फिर सारी चीज़ों पर सुचना है तो पठन्स से श्रवन होता है श्रवन कैसे होता है उसके लिए अभ्यास उसका नाम है शास्त्रा देने शास्त्रा अभ्यास इसलिए उनको ऐसे लिखा गया है तो अनिक भाशा को एक अर्थ में देख पाना या सूत्रों में अंतर संबंद को देखना मनन चिंतन के लिए है शाक्षातकार पूर अचिंतन अभ्यास होता है उसके पहले चिंतन अभ्यास होता नहीं साक्षातकार के बाद जो चिंतन होता है साक्षातकार के बाद जैसे अधारना होता है अधारना पूर वक्फित चिंतन अभ्यास करेंगे अधारना मूलक होता है अध्यन विदी में वो साक्षातकार के लिए ही अभ्यास किसलिए ब्लू में लिखा है उसको चिंतन अभ्यास तो हम जो मनन करते हैं वही साक्षातकार के लिए अभ्यास है शास्तर अभ्यास, श्रवन के बाद मनन केवल शास्तर अभ्यास, शास्तर अभ्यास से श्रवन पठन शास्तर अभ्यास से श्रवन जी बताइए ने मैं उसमें तोड़ा मोड़ा जो रिफाइनमेंट है उसको सोच रहा हूँ ताकि जो बोलना है और जो लिखित है वो दोनों ट्यून में रहे इधर जंबल्ड है और फिर मैं उसको एक अर्थ दे रहा हूँ आप लिफ्ट से राइट हम लिफ्ट से राइट पढ़ते हैं बाकी भाशाओं में उर्दू में राइट से लेट पढ़ेंगे तो यह एधी पढ़ेंगे इनके इनमें ट्रेनिंग है यह शास्तर बहस से पठन पढ़ेगा आप लोग है पटन से शास्तर बहस पढ़ेंगे फिर लगएगा शास्तर बहस का लास्ट आउटकम पटन है बराबर हम यह न तो हम मान लेंगे लेफ्ट टू राइट है सीक्वेंस तो उसके साब से मैं वो कर रहा हूँ जी बताईए इसमें समय लिया जाए यहां पर जो पन बात कर रहे हैं इसको नागराजी से समझ के उसको ओ करने में साथ आप लोग के फोन में है ठीके खूल लीजिए फोन से कर लेंगे अच्छा चालो गया कैसे तो वो ऐसा स्विच नहीं करता है यह तो बढ़ जाएगा आपका हाट बिस्क कैसे तो यह तो वो भी UPS से लगाए क्या नहीं प्रोजेक्टर नहीं लेगा लोग उसको हटा दीजिए तब इस पर काम करेगा बोथ कांटो कुसके लहाई यह 600 भी एक है न नहीं होगा उसको हटा के बोथ क्या नहीं होगा वो भी सो गया ना प्रोजेक्टर अच्छा कर दिया वहाँ से रिमोट से तो पहले वाले स्लाइड में थोड़ा सा हमने एक लेवल का और वे दिया सेकेंड वाले में एक एक को थोड़ा सा हमने और बढ़ाया इसके बाद फिर एक एक को खोल के उसकी डीप में जाएंगे एक करम है ठीक है? फिर सभी को समेट के बात करेंगे फिर आवशक्ता पढ़ने पर ये सब करने में क्या कटिनाई आती है आपका अभी आवशक्ता पढ़ेगी तो बात करेंगे अभी पहले करो फिर कटिनाई को सोचेंगे करने के बाद कठी नहीं सोचना के पहले से कठी नहीं बताने से इस पूरे को इदी सुनना चाहते हैं तो दो एक कर्स पहले इसका ऑनलाइन रेकॉर्डिंग हुआ था मैं क्या बोला मुझे कुछ भी याद नहीं है बट इस पूरे को बोला था तो शायद उसमें सारी बाते आई होगी वो है एक मैने भर में एक चैनल वो करेंगे जीवन विद्या का कुछ भी ऑफिशल या एक स्थिर चैनल जिसमें कुछी जूंकुछ उनके रखेंगे अभी सबका अलग अलग है ना तो फिर एक जगह होगा जहां पर प्रते एक जो भी शिविर लेने वालों का एक शिविर होगा प्रते का एक एक ही इनका एक इनका एक इनका एक इनका एक ऐसा ओई अधिन शिविर का भी एक एक ताकि पूरी वो मिले हमको ठीक है तो आगया मनन मनन का मतलब आभास पूरा होना तो यह जो है मन के जगव पर लिखा है क्योंकि यह भास होके उपर जाता है पूरा ठीक है? चित तक इसकी involvement है तो इसमें लिखा है आभास पूरा होना आभास की पूरुनता श्रमन से प्राप्त आर्थ में स्वैम जीना द्रिष्टी में फिर गुनात्मक परिवर्तन होता है न्याय धर्म सत्य के अर्थ में तुलन होना और रिष्टी के अर्थ में उसका तुलन होना रिष्टी में न्याय धर्म सत्य के अर्थ में मनन में और एक चीज आती है इसको या दूसरे वीड़ी से देखेंगे तो अनुभव प्रमाण को چित्रित करने का या भ्यास है तो जो हमको सूचना मिल रही है जो शास्त्र है वो अनुभव मुलक शास्त्र है ये हम मान कर ही उसमें प्रार्म करते हैं कल बात कर चुके हैं अनुभव मुलक शास्त्र चाहिए या आप उसको मानेंगे कि वो अनुभव मुलक शास्त्र है तो अनुभव मुलक जीवन में जो चितरन विचार और चैन है उसको मुझे मैच्च करना है वो जागरिती है वो सुख है वो समाधान है अभी भी जो भी हमारा सुख है या स्प्रश्टता है या जागरिती है या कुछ भी हम नाम दे वो जहां जहां अनुभव के निकट है अनुभव मतलब सत्र के निकट है या उसके जैसा है तो वो हमको सुख जैसे भासता है जैसे अनुभव मुलक जीने में मित्र संबन में जीने देना जीना होगा या बोध मुलक जीने में भी आ जाएगा या अवधारना मुलक तो अभी जितने अंश में हम मित्र संबन को पैचान पते हैं और उसमें जीने देना जीने को करते हैं उतने अंश में हमको उसका सुख मिलेगा तो हमारे अंदर जो भी अभी सुख है शान्ती है वो सचाई के जैसे हमारे अंदर जो भी estimation होता है उसी के अनुबात में है ये वाली बत्पकण में आती है ये जो प्रमान को शित्रित करने का अभास पूरा होना तो न्याय धर्म सत्य का अभास पूरा होना उसी को दिया है न्याय है धर्म है सत्य है इसका निशकर्ष हो जाएगा हमारे जीवन में ये न्याय है ये धर्म है ये सत्य है बोड पे नहीं हमारे में निशकर्ष के रूप में तो ये कलपना शीलता न्याय धर्म सत्य में फिर इस्थापित हो गया गया है तूसी एक मिनिट स्थिर होना तीक है उसमें स्थिर होना तो ये स्थिर होने के लिए हम क्या करेंगे फिर हम पड़े हैं तो इसके फिर तीन अंग हम पैचान सकते हैं या तीन पैर, मनन में जो साक्षातकार के लिए हम जो अभ्यास करते हैं उसमें प्रथम को लिखा है तत्तो का शोध तात्विक रूप में वस्तु क्या है इसका शोध करना, ये पहला है अभ्यास शास्त्तर अभ्यास से जो पूरा मिला उसमें तात्विक रूप में वस्तु क्या है उसके हम शोर्द में जाते हैं ये जो पूरा एक मिला इसमें से तत्व क्या है तर्क क्या है, शास्त्र क्या है ये अलग-अलग हो जाएगा जो तत्व अलग भाग है वो कॉंसेंट्रेट होके सक्षतकार के लिए जाएगा ठीक और जो जीने वाला भाग है वो जीने में हम अभ्यास में लाएंगे उसी को लिखा एदर व्यवहार अभ्यास करम अभ्यास तत्था व्यवस्ता में भागिदारी फिर एक तीसरी चीश करनी पड़ेगी वो सो मुल्यांकन तो क्या मुल्यांकन होगा जो हम तत्थो को समझ रहे हैं वो सही है की नहीं और जो हम जी रहे हैं वो सही है की नहीं ये साथ में चलेगा देखो दिखने के लिए सब अलग अलग है ऐसा नहीं है कि पहले हम आपके साथ वेवार करेंगे फिर तीन दिन बाद में सो मुल्यांकन करूंगा ऐसा नहीं है कई बार एक साथ भी होगा ये कई बार पोस्ट मॉटम होगा जागडा हो गया बाद में बैटके पोस्ट मॉटम करेंगे कि मैं भी मर गया उसको भी मार दिया मैंने क्या हुआ तो इस वो मुल्यांकन होगा या मैंने कुछ बोल दिया उस आदमे को टपका दिया कुछ हो गया तो फिर मैं मुल्यांकन करूँगा मेरे अंदर क्या हो गया दिक्कत तो ये वाला जो पार्ट है शास्तर अभ्यास को हम किये ही रिते हैं तो मनन सही अर्थ में होने के लिए शास्तरों पर हमारा अधिकार बन जाएगा मतलUNG वो बस्तू शास्तरों से हमारे अंदर आ गई पहले बाहर रहे मेरे अंदर आ गई मेरे अंदर अभी उसको मैं खा रहा CI पहले बाहर से खा रहा हूँ न, आखों के दोरा खा रहे पी रहे हैं, कान से आखों से, हमारे अंदर ही उसका पचन हो रहा है, ऐसा नहीं कि फिर आख मरन में आख बंद करके जियेंगे, खुला ही रहेगा, पुस्तकों को पढ़ेंगे, पर जो पहले से निश्कर से उसकी यह तीन अंग हैं, मनन में अभ्यास के, हाँ, तो यह जो अनलेसिस है, यह तो पहले दिन से चलेगा, अभी भी आप अनलेस कर रहे हो, यह भी कर रहे हैं, यह भी कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ अनलाइज करके फिर एक कोई चीज बनेगी, उसके सार में फिर हम सोचेंगे, उस पे भी जो आपने डेलिबरेशन शब्द यूश किया, उसी का नाम है मनन, तुलन, डेलिबरेट करना, बट वो जो तुलन है यह डेलिबरेशन है, डेलिबरेशन का मतलब तुलन, उसको उन जैसे आप भी डेलिबरेट करते, शादी करू कि नहीं करू, इससे करू कि उससे करू, बट बेचना, 2000 का कोट पेनो, कि 10,000 का कोट पेनो, मैं 2000 का करूँंगा, तो ढोलोग क्या सोचेंगे, यह क्या बोलेगा, यह सब डेलिबरेशन ही है, ट्राफिक होता है ना अंदर, कच सार्थक्ता में जाके क्लियर हो जाएगा वो डेलिबरेशन है ठीक है ये मनन में क्या करना है ये थोड़ा सा बने ग्रेन हो पाता है नहीं अभी सुनेंगे हम फिर करेंगे, करेंगे, करेंगे फिर एक दिन हम मनन करेंगे तो हम पैचानेंगे कि हाँ मैं मनन कर रहा हूँ कि बीच नहीं श्रवन मनन में परिवर्टित होना एक लंबा प्रोसेस है लंबा मतलब उसमें जो वस्तूओं को पचा के हम के जाना है लंबा ही उस हर्थ में है समय के हर्थ में नहीं है लंबा ही लंबा ही समय का नहीं हम यह नहीं बोल सकते कि आट रोस श्रवन में लगेगा तो फॉर पॉइंट फाइयर्स मनन में लगेगा और आधा दिन साक्षातकार में ऐसा नहीं बनता है जिस जीवन की जो गती है पूरो संसकार है आवश्रकता है किता उसमें इमानदरी लगाता है किती पातरता है उसके अनुसार होगा प्रयोजन्त तै हो जाना जी तो यह मनन के लिए तीन अभ्यास तो मनन के पहले आभ्यास करेंगे क्या करना छीपड़ेगा तत्तो को समझने के लिए हम बैटे ही हैं, पुस्तक पढ़ेंगे, जियेंगे नहीं क्या जियेंगे ही, अभी पचीस साल का कोई हो गया, चालीस साल का हो गया, अभी है नहीं बोल सकता, मैं फिर स्टूडन बन जाओंगा, मेरे को हस्टल भेजो, पती पतनी को बोलेगा, मैं अभी पढ़ रहा हूं, बारा साल बाद तुम वापस आना, ऐसा तो नहीं होगा ना, तो पती पतनी होंगे, माता पता होंगे, या मैं गुफा में जा रहा हूं, श्रवन करके वापस आओंगा, ये सिस्टेम नहीं है इसमें, इसलिए कल वो हमने अलग से, उस पो अलग कर लिया, मैं गुफा में जाके श्रवन करके आता हूं, बाद में आके तुम्हारे साथ जी हूंगा, ऐसा नहीं बनता है, तो सांस तो चलता ही है, दिल धड़कता ही है, ये ना, दिल का मतलब रिदय है, संबन होते ही है, तो उनको समझेंगे, कोई नो कोई कारे होता ही है, 14 स कुछ का रहे होता है, ठाई साहिल के महिला के लिए कारे होता है, चापपन वर्ष के एक दादादी को कोकी कारे होता है, घर में को बिबहार होता है, उसको करेंगे, शरवन करते समयं भी. आज के दुनिया में केवल करम अल्बattack करने शोंगा नहीं, उसको विडियो में करके गांदे जी का चेहरा नोट वापस लेना पड़ता है तो कन्वर्शन में भी जाएंगे पैसे को भी सोचेंगे उसको दुकान में देखे अपना जो भी चीज़ों भी लेंगे परंतु श्रवन पूरे हुए पर हमारे अंदर उसकी पूरी सूचना आ जाती है फिर उसको हम यहां प्रक्टिस में लाएंगे जान बुझ के ठीक है ना शंका वाले प्रशना नहीं रहते हैं वो पहले निपट जाएगा शंका जिग्यासा में परिवर्टित हो जाएगा और स्थिती परिस्थिती को लेकर प्रशन बनेंगे आगे क्या करूँ कहा रहूँ हाँ पहले से यदि कोई ठीक जगप है तो दिक्यत नहीं है वो प्रशन तो पहले भी बनेगा आपको श्रवन करना है अब आचोटी में छे मेना रहने से कुछ चालू हुआ फिर आपको लगता है कि दो वर्श में जाके किरिदपूर में रहूँ कहना इसका नामा चोटी है एक किरिदपूर गाहुँ है वो दो जर एक संस्ता है तो उधर रहूँ कित्ते वर्श रहूँ फिर पैसा कहां से मिलेगा मैं शादी करूँगा तो जिसे शादी करूँगा व आईगी कि नहीं आएगा मेरी साथ कि ओ बोलेगा मुझे दुकान में शॉपिंग करना है प्रस्न कईब बनते जाएंगे पृटों तो दर्शन में नहीं आने से भी बनेंगे बिना परसने का तो जिन्दिगी होता नहीं पहले कभी हुआ रहेगा आप तो नहीं होता है नहीं बिना परसने का तो जिन्दिगी होता है नहीं अभी चिंतन अभ्यास को छोड़ देते हैं अभी ये है कि जो आपने कहा वो श्रवन का स्तर है हम केवल जी रहे हैं तो मनन करने ऐसा तो नहीं है ना मनन का मतलब है कि मन टत्या वर्तित होके वृत्ति का सुनने लग गया और लंबे समय ऐसी बना हुआ है और वृत्ति जो है चित्त में जो वस्तु आई है श्रवन के रूप में उसको पचाने में लग गया वृत्ति नयाय नयाय धर्मा धर्म सत्या सत्यतु लन में उसके अभ्यस्त हो गया वृत्ति उसके पूरों में भी विचार रहे गई यह ना वो आणशिकता है मनन की यहाँ पर जो अपन बात करने है वो स्थिरता की है देखिए उपर अपन स्थिरता लिके है तो ये जो एक स्टेज है वो मनन का प्रवेश वाला स्टेज आएगा कि तत्व का शोध पूरा हो गया वो मतलब श्रवन लाइक शोध तो संबन्द क्या है ये क्या है मैं सारा सोच लिया अब उसको लाइव संबन्दों में मुझे प्रैक्टिस करना पड़ेगा तो उसको इंप्लिमेंट करूँगा मैं एक से दो फिर ये दोनोट कितना कुए कर पाई जी संबन्द ठीक से नहीं हो पाया तो पुना सो मुल्यांकन होगा कि हमारा शोध ठीक है कि नहीं है ये कुछ मिशिंग है ये सर्कुलर चलेगा एक दो तीन एक दो तीन प्रैज करो प्रैज कर दो तीन आ प्रोट कर दो के लिए अटर सप्तित में टोた सोध शत्तर अजोद निए का ये से नहीं थैक लेघ्स कर दोशोद केवा पाई हपिस में अब मैं अधी होग का झाय प्रोट कितना कर अंट होड तीन एक टीका प्रोट से고uation है में परोगा नाया है कि आप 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 ऐसा हो रहें बता रहें कि ऐसा होता है कि पूछ रहें इसमें चिंतन अभ्यास आप को मैंने नोट कर दिया उसको हटाने के लिए वो दूसरे पदती से लिखा था बोट उसको छोड़ देते हैं चिंतन अभ्यास को साइड कर दी जब ही यह उपर जो लिखा है इसको पकड़ की चलते हैं साक्षातकार के लिए अभ्यास तो साक्षातकार करने के लिए साक्षातकार की वस्तू का शोध होना जीने की वस्तू का शोध होना उसको जीना तो जीने की जग़े जब जाएंगे पहले से हमारे अंदर कोई व्यभार कोई कर्म, कोई व्यवस्ता का, कोई कलपना, कोई विट्टी, प्रणूती अलग बनी रहेगी, इस पे लिखा है ममतासने, और हमारे अंदर दिखेगा हम को कठोरता और देश, ठीक, तो सौमुल्यांकर में आएगा, यह जो सौमुल्यांकर में आएगा, इसका मतलब है कि, उससे संबन्दित वस्तू, या जीवन रूपी वस्तू, या किसी वस्तू को मैं नहीं स्विकार पाया हूँ, या मुझे इस पष्ट नहीं हुआ है, तो पुर्ण उसको शोद करूँगा, अब वो शोद केवल भाशा के रूप में नहीं है, क्यूंकि जो तर्क के रूप में शोद है, वो तो हो चुका है, शिरवन हो गया का मतलब, आप मद्द्द जर्शन को पढ़ा रहे हैं, मैं जब उसका एक हो, सभी को पढ़ाने आवशक नहीं है, आप पढ़ाने योग्य होगे, फिर आप पढ़ाओ, नहीं पढ़ाओ, एक अलग मुद्दा है, उसके पहले भी पढ़ा सकते हैं, पुरा नहीं पढ़ेगा, पुरा नहीं पढ़ेगा, हैं, एक माइक माइक यूस कर लीजे, साउन, फिर सबका नहीं आ पा रहा है, माइक पकड़ लीजे, सूत्रों में अंतर संबंद लिखा है, उसको थोड़ सा सपश्ट कर देजी, सूत्रों में अंतर संबंद, अलग-अलग सूत्र है न, जैसे धर्म, धर्म को लिखा है, अकन समा सार्भों में वस्ता फिर हम पढ़ते हैं कि संबंद संबंद के लिए लिखा है प्रयोजनों के अर्थ में संबंद समझ में आता है ये दो सूत्र हो गए ठीक अब ये सूत्र और धर्म नामक जो सूत्र है अकन समा सार्भों में वस्ता है इन में अंतर संबन्द के हम सुचेंगे तो जो संबन्द है वो किसी प्रयोजन के अर्थ में है और प्रयोजन कैसे समझ में आएगा वो व्यवस्था को समझने से आएगा इसलिए ये और धर्म दोनों जुड़ा हुआ है तो इन दोनों को हम जोड़ेंगे जोड़ेंगे या दर्शन जैसे लिखा गया है वो आपको ऐसे जोड़ बनाने के लिए बात दे करेंगा इसको हम और करेंगे ठीक से इसको खोलेंगे और शास्तर अध्यन पर दो-चार पेज है उसको करेंगे आराम से ठीक है फिर यहां पर हम उसको वस्तुर रूप में पहचानने का परित्न करेंगे यहां शब्द के आधार और तर्क पे आधार पर करेंगे यहां तर्क और भाव के आधार पर करेंगे दोनों जोड़ना पड़ेगा कि अबल तर्क लगाएंगे तो नहीं होगा तर्क लगाने से बोलना आ जाएगा वो भी उपकारी है पहले वो भी नहीं था तो कम से कम हमारी उसकी माहिनेता बन गई उसको हम बोलते हैं हम उसको प्रोफेस करना शुरू कर दे उसके प्रोफेसर बन जाते हैं एक आदमी प्रोफेसर होता है वो जब मानता है उसको बोलता है वो प्रोफेसर है शिक्षक भी ऐसे करते हैं यह नहीं बूलेंगे शिक्षक में भावने रहता है कुछ नो कुछ होगा उसको छोड़ देते हैं होगा नहीं होगा वकट केवल वो होने मातर से हम पढ़ा सकते हैं उसके योग ये फिर हम है कि नहीं ये तुलन होता है ये जिन नहीं है तो उस वस्तु को समझने के लिए हमारी प्रात्मिक्ता बनेगी उसका पुरा शोट करेंगे कि उसका तातपरे क्या है या उसको और जो सुक्ष्मरूपे उसको क्या है तो श्रवण में चीजें बहुत बड़ी हैं वो मनान में आते आते शिकुर जाएंगी ठीक है ना? और मनान में ये तीन चीजें हम करेंगे तो कल्पना शिल्ता न्याय धर्म सत्य में स्थिर होता है तो तीव रिच्छा का प्रकाशन होता है तीव रिच्छा का मतलब इसके बिना जीने सकता हूँ यह हमारे अंदर बन जाएगा वो पहले से भी बनेगा और तुँँँँँँँँँँँँँँ खरते हैंना बहता रहा ड्रामा बजी होता है दुनिया में पिच्छ में भी दिखाते हैं आदमी रेल लैफ में भी ड्रामा बजी करता है वो इसको भाव मानता है अभी जिसको हम लव बोलते हैं वो मन के स्थर का आवेश है I love you बोलता है यू को ने पता नहीं रहता है आई को ने ये भी पता नहीं रहता है तो इसलिए आवेश बनता है ठीक है तो ये स्रवन का एक क्वेश्चन था है जैसे की सिंपल में जैसे दर्वाजब हो रहे हैं तो मन में कलपना बनता है की दर्वाजब प्लास्टिक का दर्वाचा, लोहे का दर्वाचा, लकडी का दर्वाचा, वाइट कलर का दर्वाचा, यह सब जो आ रहे तो इसको बोलेंगे कि यह स्रवन हो रहे हैं, इसे कोई आप बोल रहे हैं, मेरे में चीतर बनते जा रहे हैं, तो इस रवन, तो जैसे आगे घर के चित्रित हो जाएगा बस वो सब को बच्चा रहेगा विस्वास सम्मान पिर उसको तरक पुर्वक कैसे बोलेंगे अवी आप समझने के लिए फूच रहे हो कि अपने बच्चे वोने वाले अभी शाजि नहीं होई है नच अभी जो बात कर रहे हैं स्रवान जैसे कैमरा बोलते हैं तो कलपना बलता है कैमरे का तो यहां पर स्रवान ठीक हुआ अब उसको तर का पुरवक बोल रहे हैं, उसको कैसे क्लियर करेंगे। अब ने, तर भास्षा को ठीक करें। आगे और स्रवन्ट की डिटर में जाएंगे तो जाएंगे। जैसे ये एक दर्वाजा है। वी दर्वाजा में कई सारे कॉंपनेंट है। बीच का एक प्लाइवड है, उपर का सनमाइक का है। उसमें एक नट है, एक बोल्ट है। तो ह rifाजा में पांच पार्ट है, तो उस दर्वाजा को जब बताने जाएंगे तो पांच चीजा को बताना पड़ेगा। फिर या पांच چीजें साथ में कैसे आईग। उसके अंदर सामद्नों को बताना पड़ेगा। ठीके ना। तो जो दर्वाजा है, दर्वाजा क्या है, वो उसे रूम बंद होता है और जब चाहिए अंदर बाहर हो सकते हैं, यह हो गया श्रवन का शुरुवात, उसके डिटेल में जाएंगे तो यह सारी चीज आएंगे, फिर यहां तक पॉंचा कैसे है, हम बोलेंगे कि वो कोई आदमी लाया, फिर क्वेशन आएगा, वो क्यू क्यू आएगा तो इसे रिलेटेल एकवेशन, एक चीज का उसके पहले का कारण, ऐसे प्रतेग घटना या प्रते क्रिया का कारण वीदी, कारण वीदी पॉंचते पॉंचते मूल कारण पॉंचेंगे, वा दमी पैदा कि हुआ जिसने दर्वादा लाया ओ जो इढर क्यू भाय उसको घर चलाने, वो घर क्यों चलाना है, क्यों कि इसु की होना चाहता हूँ, फिर वह पैदा की वा, फिर माई क्यों पैदाया, यहां के रुख जाएगा, तो वहां तक पूरा श्रवन करना पड़ेगा, सारे तरकों का. तो इसको स्रवन पूरा हो ना बोलेंगे, जब तरक और सब तरक, जो होलोग्राम बोले तो पूरा हो जाए तो तब स्रवन पूरा होगा, पांशा सही तरक, हाँ, स्रवन की एक स्थिर्ता आ गई, उसके पहले अस्थिर रहता है, मतब अब अंडर प्रोसर से रहता है, बन रह बिगड रहा है बिगड रहा है बिगड रहा है ठीक है ना उसकी कोई स्थिर्था की जगाएगी जैसे कोई परिवार में चोटा सा बच्चा आता है तो जो भी बातचीत करते हैं हिंडी में अंग्रेजी में तो उसका कलपना में तो आ जाता है पानी बुरे तो पानी आ जा रहा है तो उसका तो स्रवन हो रहा है वैसे ऐसी मद्याजर्शन में जो भी अर्थ दिये हैं परिवास सहीता में उसके हिसाब से अगर परिवार में बात चीत होंगे तो आगले पीड़े में वो ऐसी स्रवन हो जाएगा तरक सेस रहेगा कि स्रवन मतलब अर्थ इस पहस्ट हो जाएगा सोपानों में इससे पहला सोपान नहीं वो अपने आपको कोई गैरेंटी नहीं है वो एक अलग चीज है जहां आप जा रहें कि इसको फिर छोटे बच्चों के लिए शिक्षा की विज़ी क्या होगी वो आपका क्वेरी है तोड़ा साभी बात कर लेंगे वो अभी अपना सब्जेक नहीं है डिसकुशन का अभी हम लोगों के लिए यह हम कर रहे है वो ही मैं पूछ आपका विवा हो गया है की नहीं जैसे जीने के घर में छोटे बच्चे हैं एक मेहने दो मेहने एक साल का तो उन्हें तो अभी कोई भासा नहीं सिखा है तो अगर ये अर्था के साथ इस परण में रखते हुए अगर बात्चित करेंगे उनके साथ जीने की वस्तुए जो है वहां से प्रारम करेंगे भाशा से शुरू नहीं करते है बच्चे के लिए नहीं चर्चा कर रहे है तो उसको सुनते रहते है ना तो शब्द भी आएगा और कुछ भाव भी दिखेगा तो उदार्था बोलने के पहले वह उदार्था देखेगा माँ में हर माँ को उदार्था होना ही पड़ता है ने तो माँ बन नहीं सकती यहना हर प्रता को संद्रक्शन करना ही पड़ता है ने तो संद्रक्शन दे नहीं सकता ठीक है तो ममता यह सारे चीजों को उनुभा करेगा बच्पन से उनको स्विकारेगा आगे जाके उसके वस्तुरूप को स्तिर करने के लिए अध्यन करेगा 13, 14, 15 वर्ष के आयो में तब तक कुछ भाषाओं को सिखा रहेगा जब उसके अंदर वो जिग्यासा बन जाएगी तो वो इस वाले लाइन में आएगा जिस पर हम अभी बात करें 14, 15, 21, 22 जो भी ठीक है? तो ये वाली चीज़ आएगी तो तरक जो है पहले से देने से कुछ होगा नहीं साथ साल के बच्चे को तरक देने से क्या होगा? कुछ नहीं होगा 13 वर्ष के आवी में जाके तरक शक्ती विक्सित होती है बच्चों में 12, 13 के आसपास तब ही बच्चे सुनते नहीं तो वो शिक्षा विदी पर जब हम बात करेंगे कि इसको शिक्षा हम नहीं करने वाले हैं जब भी आप किसी के साथ होगे उसमें वो चीज़ें आएगी कि शिक्षा विदी में इसको जाने का स्वरुप क्या है अभी हमारे सामने क्या है हमको उसको समझने क्या वेशक्ता है एक परस्ताव है उसकी विदी है उस पे शोद 200 वर्ष बात क्या होगा वो हर स्कूल में उसको इट स्ट्रेंडर आते आते इसकी क्लास रहेगी 500 वर्ष बात मालो या 1000 वर्ष यह पांसो कम निकट लगता है तो 1000 वर्ष बात तो ऐसा घरों में क्या होगा फिर बच्पन से इसकी पुस्तके रहेगी इसकी टेक्सबुक रहेगा उसके अनुरूप घर का वातावरन रहेगा माता पिता भी उसके अनुकरून अनुसरन या उसके यह मर रहा है बैटरी नहीं है ठीक है है वो बीच में गोल हो गया था ऐसा रहेगा 500 वर्ष बात तो बाहर एड़िटेस्मेंट में भी लिखेगा सब्बे हो जाओ इंसड़ों से इंकी दारूपी हो अभी कह दिखते आड़िटेस्मेंट में सलमान खान दारूपी रहा है आपको बोल रहा है तुम भी पी कर देखो यहीं तो बोल रहा है न कोई भी कोई तो अभी ऐसे सलमान खान कोई तो करता होगा कोई तो आता है भी इसकी आड़ में हम जब छोटे थे जाकी श्रॉफ एक कोई आक्टर था भी जीवित है कि ने मैं नहीं जानता जीवित है कि मर गया संस्किती ऐसी होगी भारत में रोड पे लोग कम से कम थूकेंगे नहीं अभी हर जेगे थूकते है न पिछले बार मैं मेरी पत्नी बच्चे सब बैंगलोर जा रहे थे हम सफर एक्सप्रेस है फुली एसी ट्रेन उसमें हम चड़े बार मैं राज़स्तान से आती है और जाती है बैंगलोर हम को जो सीट मिला मेरी पत्नी को विंडो सीट मिला तो मैंने देखा कि वो विंडो सीट में एक आदमी पान खाके थूकने का प्रितने किया है उस बेवकुफ को इतना भी सेंस नहीं है कि ये बंद है वो पूरा नीचे से सुक के नीचे तक गया था वो साफ भी नहीं हुआ था मेरी पत्नी बूली मैंने बेटूंगी तो मैंने उसके लिए तर्क दिया उसमें जो भी चीजें थी वो तो इवापरेट होके चले गया अब बचा केवल उसका कलर पिगमेंट पान में जो थूख है उसकी तीन कॉमपोनेंट आईगी ना कलर का पिगमेंट उसका जो भी सामगरी है उसका थूख उसमें जो लिक्विड है थूख के दो भागे लिक्विड और बैक्टिरिया बैक्टिरिया मर गया होगा क्योंकि पानी उड़ गया बज गया पिक्मेंट तो बैठे रो वो बोली मैंने बैठोंगी तुम बैठो तो मैं बैठा उदर फिर थोड़ी देर के बाद हम बातरूम के तरफ गए ओजाले वो जो वेस्टिबूल होता है दो कोच को पूरा लाल वोकल वो थोकने का जगह ने मिला तो उधर ही थोका है पूरा लाल बैई अब 21 तारीकों मेरी पत्नी उसी ट्रेंट से फिर जा रही है डैक्लोर मैं भी बोला नहीं हूँ से रिंद से जा रहे हूँ, मैं नहीं हूँ, मैं तो इधर हूँ, ये तो बहुत इत्ता बेसिक सब्वेता उत रहे है, पई ठोक रहे हो बहर ठोको, असब्वे है, रॉंग से इसे गाड़ी चलाएंगे, बगल वाले घर में कचला ढालेंगे, गंदा देश है भारत, बाहर, ठीक है, तो सब्वेता संस्किती समिधान में भी मान में आचरन का उल्ले करेगा, तो शिक्षा उसके लिए होगी, शिक्षा के उद्देशों में देगा, for transformation to human consciousness, ये उद्देश होगा, education ministry का, हो नहीं पड़ेगा, ये यदि सत्य है, और जागरिती करम सत्य है, और जागरिती सत्य है, तो वो करी रहेगा, चाहे आज हो, कल हो, 500 साल बाद हो, ठीक, तो उसमें यदि शिक्षा देखेंगे, तो बच्चे के घर, परिवार से लेकर, समात से लेकर, शिक्षा के उद्दोश्यों को लेकर, तो रूप में देखेगा, व्यवस्ता के रूप में देखेगा, मानसिक्ता के रूप में देखेगा, बच्पन से, उसके साथ फिर शब्द आएंगे, फिर तर्क बनेंगे, फिर वो अध्यन करेगा, बट उसमें भी अध्यन करने के लिए इच्छा होने पड़ेगी, उसमें भी मैं आपको बोलू जल्दी शोत करो स्वर्ग मिलेगा जन्नत मिलेगी से होगा क्या नहीं होगा वो तो वो है आवेशी बनेगा आपको इच्छा नहीं है तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं ठीक है मनन मनन हुआ पिर साक्षातकार ये निरी द्यासन ये थ्री और फोर लिखा है आप इसको एकी उसमें मानियेगा मैं उसको करेक कर दोगा ताकि वो नमबरिंग से ये नहीं लगे कि दोना अलग लग हो रहा है कुछ मतब इसी का वो है अंतिम स्थिती है अस्तित्य में वस्तु के रूप में हमने सभाव धर्म संबंदित वस्त विखता है अत्वा न्याय धर्म सत्य संबंदित वस्तु उनको हमने पैचाना चितरन में उसका स्मरन रहता है ये ना भाषा तरक और कल्पना चितरन में रहेगा तो सम और विशम मात्मक जो भी कलपना है वो यहां रहती है सम्मध्यस जो है वो सक्षातकार के लिए जाएगा जैसे ही सक्षातकार होता है तक्षन बुद्धी में वो स्विक्रित हो जाता है और बुद्धी में जो स्विक्रित हो जाता है वो ही आगे जाके आउधारना कहलाता है या आउधारना शेत्र में वो जमा होते जाएगा होते होते जितना साक्षातकार होना है बुद्धी के तिर्थ होने के लिए उतना होगा उसके अनुरूप चितरन विचार और जीना होगा वो जो स्थिर्टा का बिंदो है उसका नाम है आउधर्णा अलो तो जानने मानने की स्थिर्टा लिका इदर तो ये आउधर्णा होगा फिर हमने कहा कि बुद्धी का प्रत्यावर्तन होता है तो जानने मानने का संतुलन हो गया फिर अनुभव में जानने मानने का तिर्प्ति बिंदू हो जाते है उसमें पार गयमेता समझ में आती है तो धर्म और सत्य का बोध होता है या धर्म और सत्य का अनुभव होता है धर्म का बोध होता है और स्वभाव धर्म का साक्षातकार होता है उसमें से स्वभाव और धर्म चिंतन शेतर में रहता है और रूप और गुन जो है ये चितरन में रहता है तो ये पुना एक एक प्रकार से एक ओवर्यू कहिए एक ही स्लाइड में और छोटा कर देता हूँ तो आपको पूरी चीज़ एक साथ दिखेगी पढ़ने में आ रहा है ठीक पहले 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 किसके बाद क्या है ये पहले एक सेट हो जाए उसके बाद एक एक डीटेल में जा सकते है उसको करें उसके बाद उसमें डिफिकल्टी क्या आती है वो कभी हम कभी फूचर में कभी मिलेंगे और कभी आवसर बना तो बात करेंगे उस पर फिर कन्फूशन क्या होता है फिर हम कहां पर है कैसे पता चलेगा चाहिए तो अभी भी बात कर सकते है शक्ता कैनुसार करेंगे पड़कुल मिलाकर जो बेसिक एक चीज हमको पस्ट होना है उतने भर को रखाये था तो ये वाला पक्ष तक सब को ठीक लगे तो आगे हम बढ़ सकते हैं इसमें और कुछ बात करनी है तो और कुछ बात करेंगे ये एक बार में होता नहीं एक बार सुना कुछ सोचा फिर उसमें कुछ आगे की कोई चीज़ खुलती है फिर कुछ सोचेंगे फिर आगे की चीज़ खुलती ही है ऐसा चलता ही है तो हमको पढ़ना भी है पढ़के समझना भी है यदि अभी हम देखेंगे अभी हम ये तीनों चीज़ों को करने से प्रारम करी सकते हैं हम कुछ पढ़ेंगे समझेंगे जीने वाला पक्ष तो रहता ही है एक तेरा वर्ष का भी आयू का एदी एक लड़के या चौदा वर्ष के आयू के लड़के को देखेंगे तो वो कुछ पढ़ता है अपने मित्रों के साथ माता पिता के साथ उसका कोई संबन रहता है आइडियली घर में थोड़ा सा काम कुछ तो रहेगा उससे ये अपेक्ष नहीं रहती है कि तुम कमा के लेकर आओ आज के दिन पहले तो बच्चे काम करते थे तेरा चौदा के आयू में अभी अठारा उननीस तक छोड़ देते हैं कुछ-कुछ घरों में 21 तक छोड़ते हैं कुछ-कुछ लोग 30 तक भी छोड़ देते हैं जिसको पिएजडी करना है तब तक घर पे अपिक्षा नहीं होती है कि वो कुछ दे अभी यहां तक पहुंच गया पर फिर सरकार यह जो सिस्टम है वो मास्टर्ज और पीएजडी में स्टाइपन्ड देही देती है तो 20-21 तक तक तो माता-पिता फीज वगरे बरने के लिए तैयर हो जाते है यह पिक्षा नहीं रहती है कि अभी जो भारत में एक प्रकार से लोईर मिडल क्लास ओनवर्ज जो पुरा करम पिर कुछ घरों में यह 10-12 साल वर्ष ही वो आर्थिक सिती आवश्रक्त के अनुसर होता है कि काम करना पड़ते है 100 वर्ष पहले सभी लोग करते थे 200-300 वर्ष पहले 13 साल की लड़की है तो यह नहीं बोल सकती मैं बैटके बुक पढ़ रही हो पानी भी लाएगी लड़का है तो लकड़ी भी लाएगा उसको काटेगा जंगली सुर आगया उसको भगाएगा सब करना पड़ेगा अपने आप ही होता है अलग से कोई बेटा तुम कर्मा भ्यास आत्या शुरू को रहे सो कुछ भी नहीं है अपने अपी घर में घूमते गामते सब कर लेगा पानी भी लाना पड़ेगा घर के काम में सब को दोड़ना पड़ता है तो पहले जब आटोमेशन नहीं था और बहुत सारी चीज़ें पिछड़े थी तो ये कारे वाला शेत्र सरवाधिक था मुनिश्य के जीने का व्यावार गौन था और शास्त्रशोद नहीं के बराबर था किसी को फुर्सती नहीं थी पढ़ने की ना वाशक्ता मैसूस होती थी हर बच्चा स्कूल जाएगा ये रिसेंट डेवलेप्मेंट है नहीं कहां जाते तो कुई नहीं जाता था सब काम पे लगते थे तब तक खेलते रहते थे बच्चे सोड़ा अक्षर घ्यान हो गया लिखना पढ़ना हो गया हो गया कतम कोई डिगरी पिगरी कुछ नहीं कोई थाई नहीं कोई थाई नहीं डिगरी आपको देने को या दो चार थे तो वो कुछ कुछ जगों तक सीमित थे एक कदुक्का हैं तो ये कर दो ये लिगरी आपको देने को ठीक है यहां तक तो साक्षातकार बोड और हनुभाव तो इसमें ये आप नागराजी के साथ मैंने जो अभी जो सामात पब्लिक लिए अवेलिबल हैं ये जी सुनना चाते हैं तो दर्शन की लाइब्रेरी में जाईए आप पता होगा है ना मत्यस देशन टाइब कीजिए लाइब्रेरी एक आता है क्लाउड लाइब्रेरी एक है उसमें जाईए तोड़ा सा साइट में कुछ काम है देखते हैं उसको और बढ़िया बनाने का प्रत्त करेंगे यह शॉटकट है एक बार में दे चुका है आप लोगों को सीधा जाने के लिए उसमें आउडियो को डाउनलोड कीजिए उसमें अध्यन मिरी समंदित आउडियो है उसको आप सुन सकते हैं यह रीच्छा हो तो इसमें आउडियो वाले सेक्षन में आप जाएंगे तो आपको मिलेगा तो इस वाले पार्ट को आप इग्नोरी कर दीजिए इसको भी रिफाइन करना हो पड़ेगा पेज नमबर सेवेन ओर्ट सम्सपर जाएंड़ अ मिलेगा इसमें नम शiledो इसमें हो ड़ अ कर दो अ इसमें त मिलेगा इसमें आप सम्साइब क्युआ अ सहाब अ सहाब कर आ kr Spect μαι ठीक है कुल मिलाकर यदी हम वैसे यदी सोचेंगे इसको थोड़ा सा मैं री राइट कर दूँगा इसलिए इस बोर्ड पर कहता ने तो उसी पर हम करेक्शन कर सकते थे यहां जो लिखा है इसको ऐसा आप मान लिजेगा जो प्रथम जो स्टेज है यह भाषा और तर्क के साथ रहता है इसके दो पार्ट है यह ना श्रवन जिसमें तर्क हो जाता है और मनन भी भाषा के साथ ही रहता है भाषा और तर्क के साथ ही लेकिन इसी में इसमें भावपक्ष जुड़ गया यह पहला स्टेज है फिर बी में और वो आवधारणा तक गया, तो फिर हम समझ गया, यह आएगा, C में बोध होगा, और अनुभो होगा, यह, जानने मानने वाला, यह, यह तीन करम में देख सकते हैं, इसको और कलब करेंगे तो, इसके जो, यह, तब से सोच रहा था कि इसमें कुछ तो प्रॉब्लम है, मुझे समझ में नहीं आ रहा था, यारी, कैसा है थे, I don't know how, इसका आदमी आट आट गंटा पता नहीं कैसा पेहनता है, नहीं हो गया, है, पीछे से होई तो क्या हूँ, नहीं, यह पीछे में लगा देता हूँ, एक काम करता हूँ, पीछे ना, इसको ऐसे, अभ्यास नहीं है ना, जिसको प्रोफेशन है, वो करता ही है, आजकल छोटा हो आता है, इधर एक लगा लेते, और भी, महेंगे वाले, शायद कुछ करते हैं, केवल कान में रहता हूँ, वो सब महेंगा होगा, कान में एक छोटा सा देखते है, टेड टॉक अगर है, मैं कभी देखा है, मैंने, ठीक है ना, तो ये एक स्टेज है, ये एक, ये एक, तो श्रवन तथा श्रवन की स्थिर्था, है ना, और जीने में अब्यास, ये एक, फिर समझने वाला करम, और वही आगे बोधनों में जानने वाला करम, तो वो जो हाँ डाइग्राम लिखा है, उसको ऐसा आपनमान लेंगे, यहाँ जो लिखा है, वो नोट्स में मैं अपडेट करूँगा, बाद में कभी, तो इसमें अनुभा गामी विदी और अनुभा मूलक विदी, यही दो शब्द हैं, आप लोग सुने होंगे, अनुभा गामी विदी की यह बात हो रही है, अनुभा मूलक विदी से यही चीजें प्रमानित होती है, तो यह सब को हम कैसे जानचेंगे, श्रवन में भी और आगे मनन में भी, एक तो जो वस्तु है वो सारभौम है की नहीं, शुरुआत से अंतक, सारभौम है की नहीं, तो तरक रूप में, अस्तित्व सहज वस्तु के रूप में सारभौम है की नहीं, intuitively का मतलब बने हम को ऐसा आभास होता है फिर सारवकालिक है की नहीं समझने योग्य है की नहीं तरक संगत है की नहीं जीने में आता है की नहीं ये सारी चीजें उसमें रहेंगे एक कप जान सेंगे शुरुवात में प्रारम विक्रम में दर्शन के अध्यन में गुस्टने के पूर हम जान सते हैं फिर शास्तर को पढ़ते समय भी जान सते हैं फिर मनन में भी जान सेंगे मनन में वो शंका नहीं होगा लेकिन वो जीने में आ रहा है की नहीं इसको जानचेंगे, यह जी नहीं यहां रहे तो मुल्यांकन होगा, ऐसे जी आजा सकता है कि ने उसको भी चेक करेंगे, फिर जीने का मतलब क्या है, इसको भी सुचना पड़ेगा मनन में, वो सारी चीजें जो है डीटेल उसमें खुलेगी, यहीं मेहनत के रिष्टी से देखेंगे, तो यह ऐसे बनता है, श्रवन और मनन साक्षातकार के गेट तक, यहीं एक इंच का स्केल माने, तो साड़े गयारा इंच साक्षातकार तक पहुंचने का है, पूर इशार्थ, एक फुट का, तो साड़े गयारा इंच जो है, साक्षातकार तक है, साक्षातकार से लेकर बोध तक, वो आधा इंच में हो जाता है, आधा इंच में मानलो, पॉइंट और एमेम बचा हुआ, और जो बचा हुआ पॉइंट और एमेम है, वो अनुभव है, F8 की रूप में श्रावन और मनन में यही स्केल को करना चाते हैं यह 1.5 इंच में लगबग 4 इंच इदर है और बचा हुआ 7.5 इंच इदर है एक फुट की आतरा को जिसोचेंगे तो ऐसा है 11.5 इंच साक्षातकार तक उसमें से 4.5 इंच श्रावन 7.3 इंच मनन साक्षातकार से बहुत मैं मान लेता है अभी 1.5 इंच का भी 0.8 इंच तो इसको हम चार सुक के रूप में देखें तो यह फिर यहां पर ऐस रूप सोता है प्रतिति आउधार और आध्यात्मिक सुच जो है वो अनुभूती से आता है इस पर कुछ ये विदी ठीक है हमारा कि मैं बहुत ज्यादा फास्ट बहुत ज्यादा बोलू कई नीन तो नहीं आ रहे है आप लोगों को कुछ थापित मूल्य जो है ये विवारिक मूल्य में शिष्ट मूल्यों का बहास होगा पहले जैसे उधारन के रूप में आप इस टाइप की जगह आते हैं किसी के घर जाते हैं तो लगता है आदमी बहुत उधार उधारता हमको दिखता है बहर हमारे में नहीं रहता है उस आदमी को उधारता हमको दिखता है और यदि हमारे में उधारता है तो उसका सुख मिलेगा आंशिक रहेगा उसलिए उसको भास का है हर समय नहीं रहेगी तो जो भी हमको भास आभास होती है उसमें प्रॉब्लम है कि सभी के साथ नहीं होगा और हर समय नहीं होगा conditional हो जाता है सार्भामिक तो और सार्व का लिगता उसकी सिद्र नहीं होती जैसे ममता है कि जिरो ममता के एक आदमी होता है कि मुझे नहीं लगता पथर होता होगा फिर ऐसे लोगों को अंदर कर देते हैं जानवर बोलके ठोड़ा भी रहने से उसको मانते है बत्ब दिखता है वो तो वैसे ही यहाँ पर भी इस्थापित मुल्यों को देखेंगे जैसे विश्वास हो गया समान हो गया अस्ने हो गया कि जिरो है क्या कि अनुभा के बाद ही समान पता चलेगा उसके बाद कुछ ने पता चलेगा कैसे नहीं है, उसकी स्थिर बिंदो आउधारना तक आ जाएगी, उसके पहले वो फाक्षातकार में आ जाएगा, उसके पहले उसका अभास होगा, उसके पहले समान का भास दोहर वेक्ति को होता ही है, उभास की ही स्थिर ता और बढ़ेगी, उसके और विशालता हमको समझे म आएगी, अभी कितने भी अन्श में एक आदमी समान करता है, उसी का कोई स्वरूप या उसका कोई विक्रिज स्वरूप को समान मानते हैं हम, कोई मुझे सलूट मार रहा है तो समान है, मैं किसी को समान है, नहीं समझा, स्टैंडर्ट फॉर्म का मतलब? नहीं, जो भी चीजे हैं, वो तो सही है, विचार में आएगा, वो विचार में आने का ही क्रम श्रवन है, ना, भाशा के रूप में आना पहले, फिर वो विचार में आने, और उसके लिए अभ्यास करना पड़ेगा, पहले उसके तरक के रूप में विचार होगा, भाशा के साथ उसकी विचार होगा, फिर उसके भाव रूप में विचार को लाएगा, उधारन के रूप में, हैरी हम बोलते हैं कि मित्र सम्बनदों में, जब तक मित्र सम्बन है, तो किसी भी I.U. वर्क में जो मित्रता है, उसमें सम्मान भाव के रूप में आएगा, ठीक, यह हमने सुन लिया, सोच लिया, मान लेता है, साइज लाइन नहीं है दर्शन में, मान लेता है, कि उनके मित्र संबन एकी लिख्या है उसके फिर तीन काटेकरी नहीं नहीं बने कि दो लोग है A B.A. से Aight साल बढ़ा है तो क्या समान होगा बी A. से Aight साल बढ़ा है तो क्या होगा दोनों का एजुकेशन एक शाथ हो तो होगा अलग-अलग एजुकेशन अलग-अलग नहीं बना, चटे-चटे टुकडे नहीं बना, उसकी एक ब्लॉक है वो, ठीक, हमने सुन लिया, तो ये हो गया भाशा, उसकी कोई तर्क भी हमने सुन लिया, कि मितर संबन का मतलब प्रगती के अर्थ में है, और बहन संबन का मतलब, भाई संबन, मितर संबन, बहन का मतलब उन्नती, यह हमने सुन लिया, हमको ठीक लगता है, फिर हमने उसको थोड़ा सा सोचा भी है, कैसे होगा, नहीं होगा, फिर कुछ लंबा मनन किया हमने उस संबन पे, अब उस पर जो हम सोच रहे हैं, उसमें तो विचार लगता ही है, बिना विचार का तो होगा नहीं, अब जब सامने एक आदमी आता है, जिसको हम मितर की रूप पे पैचानते हैं, यह हमने जो सोचा है, सुना है, उसके अधार पर विवार करेंगे, कि पहले से जो होरा है, उसके अधार पर करेंगे, यह कोई रैंडम, कोई भी चीज होगी, अभी क्या बहास है जगा के अनुसार अलग अलग है जैसे मैं जहां बड़ा हुआ पूने सिटी में कोई अंग्रेजी स्कूल थी पादरी थे हमारे प्रिंसिपल सब फादर बोलते थे हम मुझे यह पता था कि यह फादर अलग है घर में जो पिता जी हो आलग है उसको भी फादर भोलते है तो वहां पर मित्रों में नाम सही हम बुकारते हैं किसी का नाम राहुल है राहुल चलो वहां जाएंगे लेट्स गो देर राहुल भाईया चलिये हम वहां जाएंगे यह भाशा ही नहीं इंग्लिश में राहुल ब्रदर फिर आप के लिए कोई शब्दी नहीं यू ही है तो उसके लिए प्लीज बोलना पड़ता है विल यू प्लीज क्या आप क्रिपया अकंपनी मी टू दे स्टोर वो तो बेहोश हो जाएगा मैं इतना बुलते बुलते कि इसका सनग्या है कैसा बात करता है यह तो इन दो जग़ों के लोगों के बीश में दी व्यवहार को देखेंगे दोनों ने मदध दर्शन पढ़ा है दोनों ने मितर सम्बन को पढ़ा माना बात दर्शन को मान लो पांच बार पढ़ा है अच्रावन होने के लिए दो चार बार तो पढ़ना पढ़ेगा दर्शन को उसके पहले आपको हो गया तो बहुत बढ़िया मिनिम्म जो चार पांच तक तो आप रखियेगा एक सेफटी मार्जिन उससे पेटने भरता है तो दस ग्यारा बार पढ़ लीजे तो अभी वो जो बेभार करने हम जाएंगे तो अभी जो हमारी अभ्यास है समाज में या हमारा जो पूरू अभ्यास है जगह के अनुसा है किनी जगों में छोटे आदमे को दबाते हैं काम पकड़ाएंगे बोलेगा मित्र बड़ा वाला छोटे वाले को काम देगा या अब अच्छा करेगा कि उसकी छोटे कुछ काम कर दे कैसे मैं आपको बोलूगा क्या नाम है हर्च बोलूँ है असरफ असरफ भाईया असरफ भाईया थोड़ा वो कीबोर्ड दे दो ना कौन किसको कीबोर्ड देने बोलेगा ये आई उसे डिसाइड़ेड है बोला भाईया इसका मतलब असरफ के पास भी अधिकार होना चे कि श्रीराम भाईया आभी आप कीबोर्ड वापस दो तो इसके डिटेल में जाना समझे ने तो वो जो विचार है मित्र समन का वो ये जी मेरा विचार बन गया तो मेरा विचार बन गया कि मतलब मेरा भाव बन गया तो समानता का भाव उसमें रहेगा फिर उसमें आयू के नुसार कुछ शिष्टताएं रहेंगी कुछ अला उन्स रहेगा कि ठीक है अब ये जैसे आशे आप पिता जी का क्या एज है 42 मैं इसके पिता जी से बढ़ा हूँ मैं 45 हूँ ठीक है ना तो मैं तो ताउजी हो गया तुम्हार ले तो मैं भाईया तो बोलूगा ये तुम ही बोलना पड़ेगा भी ताउजी बोलोगे ना कि सीराम भाईया बोलोगे ताउजी बोलोगे ठीक है सीराम ताउजी बनेगा अब ये सब चीजें इसके डिटेल में हैंगे तु विचार के रूप में जो विचार बनेगी वही भाव की रूप में वेक्त होगा तो मनन में ये जो शब्द है और तर्क है ये अभिहास में होके विचार में परिवर्थित होना ये करते समय कहीं पर फिर साक्षातकार है फिर उसाक्षातकार पूरो पुनस्थिर होगा फिर पुनस्तिर होगा ऐसे करते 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 उसकी बारी के यां सेट होगी वो मित्र समंद भाशा और तर्क के रूप में है वना हुआ है उसका एक्स्पैंशन होके उसके स्वरूप में हम होते जाएगे तब वो हम कहेंगे कि मेरा विचार बना, तब तक उसके कनवर्जन ही हो रही है, ये इनके साथ हुआ ये नए है, वो पुरा नए है, उनके साथ अलग हो जाएगा, ये अलग है, उनके साथ अलग हो जाएगा, ऐसा है, मैंने इसका टाइम सेट किया था फिर गलत हो गया बताईए आगे हाँ ने ने टाइम ने बताने बोला ओ इसमें इसमें हो रागे टाइम तो मैं देख रहा हूँ हाँ बिलकुल बिनातर का श्रवन किदर पूरा होगा शास्ते दिन पूरा ही नहीं होगा फिर तो हम तोता बन गए न बच्पन में वही होगा चीजों को हम सुनके मान लेंगे हाँ वास्तविक्ता को समझना है तो अंतरसंबन के साथ ही वास्तविक्ता समझ मायगी ना वो तो स्कूल मैंने पांच शी छटी में आके आके तर्क शब्द के साथ लगी जाता है बच्चे का उसके पहले ही उसका तर्क विक्सित हो जाता है दो दो चीज़ और तीन तीन चीज़ों को जोड़ के बच्चा बहुत करना शुरू कर दा, हमारी बेटी साथ साल की है, यह जी मैं उसको बोलू कि तुम फोन मत देखो, और मैं देखता हूँ, पूछे कि तुम कहा है को देखते हो, यह तरक है, कौज, तरक का मतलब दो या द मतलब सही लॉजिक, और जो वैद सम्मन नहीं है, तुरूटी है, हम बोलेंगे इसका तरक ठीक नहीं है, इसी का नाम है रीजन या रैशनलिटी, इसी एजिस प्रफेशन से हैं आप, यह तो सिविल वाला नहीं है, पर यदि सिविल ए क्रिमिनल केस और कियो करना तो उसमें लॉजिक की उपयोग होगा, डिस्प्रू करने के लिए भी, अभी हो, पेपरो में आया है कि, वो एरो प्लेन में एक आदमी दारूपे के किसी की उपर जाके पिशाप कर दिया, हैं, वो बेचरे, उसको तो सत्यानाश कर दिया, मीडिया ने, उसको छोड़ना थे, तह इज़ित करने रोज, ठीक नहीं है, अब उसका जो लॉयर है, उसने आर्गेमेंट दिया है, कि जिस पर उसने पिशाप किया, वो नर्त, कतक, मतलब कतक आर्टिस्ट हैं, और इनका पिशाप अपने हाँ हो जाता है, यह तरक है, अब लॉजिकली ठीक है, सबको बता है, सचा ही क्या है, जैज को भी पता है, दोनों लॉयर को पता है, सबको पता है, बट क्यूंकि पुरूफ लोजिकली होना चाहिए वो निकल जाएगा आप देखो बहेंकर दिमाग लगाया उस लॉयर में सचाई क्या है सबको पताय रहता है तो यह क्या समझ माता है सचाई तरक से उपर है तरक सचाई तक पहुंचने का माध्यम है कि एवल तरक में इदी सचाई को बाढ़ने जाएंगे वो बहुत एक रासानिक संसार तक चलेगा मनुशे के लिए चलता नहीं जो फ्लॉ है अभी के लीगल सिस्टेम में वो यही है नियाई दृष्टी तरक से उपर है लेकिन नियाई क्या है उसको समझने के लिए तरक को हम प्रयोग करते है एक किसी समय में इनका बेट स्पॉष्ट नहीं होता है कहा तरक हत्म हो और कहा नियाई है समझ ही नहीं आएगा आपको ओक यह नहीं समझ में आता है क्योंकि वो नियाई वस्टू के रूप में किसमें ही है, क्लियर ही नहीं अभी ब्रेन में है, साइनाप्स है न्यूरल कनेक्शन है फिर तो मीट सकता है साइनाप्स तो बनता है, साइनाप्टिक कनेक्शन बोलते हैं जहां पर जुड़ता है उसका नाम साइनाप्स, इलेक्टिकल इंपल्स से वो उसका कुछ jump होता है, उस signal है, छूता नहीं है neuron होता है, फिर sign-ups होता है उसका है तो कोई lunch में what up, what up, खा के आया जिर्च, तो उसका sign-up बदल जाएगा, तो उसकी judgment भी बदल जाएगी यहाँ पर खड़ाया कि तीक है यह, तो भास आ भास यह सब भास आ भास में होता है यह हो किया तर्क या भास तर्क जुड़ाय का मतलब आभास यह दि हम समधान या समझ बोल रहे है तो भास भी होगा, आभास भी होगा जैसे आपको मद्यस दर्शन पूरा फेक नहीं रहा है यह तो है बहुत भेको लोग भी होते हैं उसको भी लोग मानने वाले होते हैं तो भास और आभास में सही और गलत दोनों का होता है फिर फाइनली आपके उपर ही निर्बर करता है की तै करना होते हैं ना बहुत सारे लोग भेको लोग होते हैं और दर्शन बोलते हैं अभी दो चार जेल में बैठें अपने देश में पकड़े के दर उदर सीसी टीवी में ठीक है गुदरात में है एक जेल में हाँ तो ये सचाई है हमारी जीवन में ये दी चमकता है भास हुआ भास हुआ और आभास पूरा हुआ का मतलब उसको सर्वांगीन विदी से आपने जानचा और हर जगे आप सही पाते है ऐसा भी हो सकता है कई वार एक ही स्टोक में वह खटक गया तो हो गया क्लीन बोल्ट एक होता यॉरकर क्रिकेट में पता ही नहीं चलता है इसा गुसता है और मिडल स्टम को उड़ा देता है इन स्विंग और दूसरा होता है रन आउट दोनों विदी से आउटी है पर रन आउट में टाइम लगता है बॉल आया आपने मारा आप दोड़े वो फेका फिर आप पहुँचने पाए रन आउट हो गया किसी का दिन भी दुमाएगा किसी का छे मिने के शिविर के बाद होगा किसी का उसका पांच से उच बाद होगा कभी तो होगा ठीक है आनन्द अनुभूती जो शब्द है ये अक्रास है मतलब ये इसमें आच्छा मैंना अनुभूती लिखा है ना इदर इसको अनुभो लिख देता हूँ पर्थिक है अनुभूती भी ये सारा अनुभूतियां ही है भास आभास प्रतिती भी अनुभूती है सुक्ष भी अनुभूती है शान्ती भी कम्बाइन भी और छोटा भी इसका अंतिम अनुभूती है आनन यह रो कॉलम है, यह प्राब्लम ऐसा लगता है कि इसी में गिरफ्त हो गया हो यह सब फ्लोइंग है तो भास आभास प्रतिती अनुभूती यह सब अनुभू के ही क्रम है और सुक्षान्ति संतो शानन यह सब भी सुक का ही क्रम है ठीक है? और एक मिनिट है, और कुछ बात कर लेंगे जी नहीं, आधात्मिक सुक्की आवेशक बात्धिक सुक्ष जो है यह चित्त के चित्तर अन चिंतन तक और अधारना तक रहता है बात्धिक सुक अधियात्मिक शुक जो है पूर्न बोट के साथ होता है जो थी में लिखाए है हुईने spiritual fulfillment spiritual fulfillment spirit को समझने से आएगा उसके पहले spirit समझ में नहीं आता है कलबना में आता है spiritual शब्द spirit से बना है अब अंगरेजrage लोग दारू पीने को भी spirit बोलते है actually spirit जो है किसी चीज का सार है तो खजूर का या मैंने grapes को क्या बोलते है अंगूर का सार निकाल दिया उसको spirit बोल दिया हूँ और आध्यात्मिक शेत्र में मतलब सोष्टे सोष्टे जो ultimate सार है वो भी spirit है तो दारू पिने वाला भी spirit के साथ है और समाधी आदमी भी spirit में करा था ऐसा हो गया इंग्लिश बाशा तो बाबा जी उसको अंग्रे जी नहीं बोलते थे उसको रंग्रे जी बोलते थे किनके अलग-अलग रंग में है रंग्रे जी हिंदी को भी ललू बाशा ही बोलते थे हिंदी को संस्क्रित के तुल्डा में मिक्स क्या हिंदी भी अधिकान संस्क्रित है अभी बोल चाल की हिंदी में फार्सी जुड़ गया उसका नाम है उर्दू हिंदी और फार्सी जुड़ के उर्दू बना अब उर्दू और हिंदी मिल के हम हिंदी बोलते है और फिर बोलियां बहुत सारी हैं मेटली, याओधी, फलाना भी कोई है नहीं ऐसे बोली के जी च्छतिस गड़ी का बोली हो भी हिंदी का ये आफशूट है च्छतिस गड़ी का अपनी लिपी नहीं है मैं कितनी बार सुना हूँ इतने बार 36 गड़ आ गया मेरे को रेल्वे अनॉंसमेंट पार्ट हो गया किसी को फोन कीजिए जे नमबर ना आप लगाया हव ओना द्वारा कोनो जवाब नहीं है कृपिया थोड़ी दिन देर बाद लगाओ ऐसा कुछ फिर वो रेल्वे वाला भी है यात्री मन कृपिया ध्यान दें गाड़ी संक्या एक, दो, एक, तीन, शूर्ण आजाद हिंदे एक्स्प्रेस सब अलग-अलग शब्स है प्लाटफॉर्म नमबर तीन मा थोड़ी ही देर में आवत है आवत है मैं जात हूँ, आत हूँ उसी से निकलता है, यह सब भाशा हो गए यह सब श्रवन का मुद्दा है ठीक है, ओवर्वियू हो गए हम माने तो कल हम आके प्रक्रिया के विशलेशन में जाएंगे यह था A, ओवर्वियू जो हमने चर्चा प्रार्म की थी यह जो है हमारा दो दिन में हुआ फ्लो किदर था कहीं तो लिखाता न मैं अच्छा पहले भूमी का पर ही हमने दिखा फिर हम यह यह अपना हो गया प्रक्रिया ओवर्वियू फिर पांच भूमियों पर विशलेशन ठीक है ना फिर क्रम में बाधाएं फिर गुणात्मक परिवर्तन गती क्रम जो अन्षे कह रहे थे कि पताख चलेगा क्या पताच चलेगा क्या कहाँ पर क्या है उसको डी में डिफैंड क्या है यह जो है अनुभश दर्शन के बुक के लिए है उता आपका हो गया है काफी आ जाएगी अर्लीस इन्यों आपके कन्विक्शन्स में कि आप क्या बिलीव करते हो नहीं वो श्रवन वाइप आउट नहीं होगा उसके प्रेशर में आके हम उसको करने ही पाएंगे दिजीस में लिखा है कि बिना जुट किये आपने श्रवन कर लिया पूरा मतब स्थिर्ता में हींता एक भाष्ण शब्द आएगा बुदू बनाना मतब हींता हमने मान लिया हींता हम पढ़ा लिये और हमको करना पढ़ रहा है ये प्रॉब्लम रहेगा दुनिया में जाने शो तक करने के जगे पीशू होगी दार्शनिक टर्मिनालोजी में जी श्रवन हो गया तो आप वहां से हिल नहीं सकते क्योंकि वो उपर जीवन में सब घंटी बच जाता है सही बस्तु का चित में जब श्रवन होता है बुद्धी भी देखता रहता है चित को उससे चित को संकेत मिलता है कि ये सही है इसलिए वहां से वो भागी नहीं सकता है ब्रेक ले सकता है मैं थोड़ा पंचगेनी गूम के आऊंगा वो वापस आना पड़ेगा जब नहीं होगा तो ब्रेक ले लेगा घूम लेगा पंचगेनी गूम मैं वापस तो आना पड़ेगा इसलिए सचाई ये दी है तो ये वाली जो घटना है ये वेदान्त में भी होगा ये सर्वग रही है हर आदमी को पैचानने योगे बना दिया नागराद जीन इसमें कोई भी मज़े आज तक एक छेद नहीं मिला उसमें वाटर प्रूफ है बुलेट प्रूफ उनमें छेद है कैना कठिन है पर वेरी डिफिकल्ट टू जस्टिफाई देम वो जो पोजिशन्स है बैदान के पोजिशन्स को ये जस्टिफाई करना बड़ा सरल है बाबा जी इसको बोलते थे श्रिंक फिट प्रोग्राम है ये श्रिंक फिट श्रिंक फिट क्या होता है पता है आप वो खरीदो Walnut Walnut को क्या बोलते है Accurate करिदना Package Accurate वो shrink fit आएगा उसमें से पूरे हवा को चूस लेते है और Accurate रहता है उसके उपर वो काग चिपका रहता है और एक एक Accurate चिपका रहता है इसलिए खराब नहीं होता हो Oxygen पूरा चूस लेते हैं उसमें से Vacuum Pack होता हो वो है shrink fit खड़क आप जब भी करेंगे Madhya Zarshan को पढ़ाई अभी तो आप लोगों ने शुरू किया है यह करने का सोच रहे हैं ऐसा है आपने कदम रखा है क्लास में 6 मेना मतलब क्लास में कदम रखा यदि आगे बढ़ेंगे यदि तो मुझे लगता है आप भी पाएंगे कि यह shrink fit है फिर उससे नहीं जाएगा आपका बने आपकी जिंदगी का भाग बनके रहेगा फिर वो चाय का भाग बने कि लंच का भाग बने कि शाम का भाग बने कि प्रती दिन का भाग बने कि पूरा ही बने वो आपके आवश्यक्ता हो कुछ अनुकूल थाएंपर है वो सब आगे का चर्चा है चोईस नहीं चोईस काम करेगा नहीं का मतलब वो बात देता बननी चाहिए फिर वो बात देता भी सूख्ष में प्रेरित्वतीव रिच्छा फितीव रिच्छा ग्रेड वन ग्रेड टू ग्रेड त्री ऐसा बनेगा तो इसमें अच्छी बात क्या है टेंशन की कोई बाती नहीं है वो मेरे से ज़्यादा पढ़ रहा है वह या आपकी जो आवश्यक्ता है वो आपके लिए सही है बाकी जो दुनिया कर रहा था हो करो ही ना कौन मना कर रहा है पकोड़ी खाओ जेनरेली इसमें जो आदमी आता है चोर नहीं आता है इसमें आप चुरा के खा रहे थे घर भी रहे थे तो रोखना पड़ेगा और रोख जाते है तो इसमें जीवन ने जब परिच्षी शिविर करके रिश्वत लेना बंद कर देता है या कम कर देता है एना मैं पूरा में एक परिच्षी शिविर ले था तो गंटियां पहले ही बच जाती है, पुरा में परिचे शिव लिया था, उसमें 23 साल का एक लड़का था, जो अंदर बैठता नहीं था, यह हो गया 2009 की बात होगी, मुझे परिचे शिव लिया आट-दस वर शोक है शायद, अभी जून में इधर लेना है, मुझे सोचना अच्छे थे उसके 23-24 साल का था, छोटा था यूँ में, छे मैंने बाद जिन्नों ने उनको भेजा, उनका फोन आया, कि तो उनको याद है वो आदमी, मुझे बाहर बैठता था, बोला भाई, वो मारास्टा के इस जगह के एक पलिटिकल फैमली का था, और इनकी बियर बा किया, बिच दिया, वो जमीन खरीदा प्राकृतिक खेती शुरू कर दिया, अब मैं इसको क्या बोलू, आभास बोलू, भास बोलू, साक्षातकार बोलू, कब आपकाटीन है बोलना, कुछ तो हुआ, उसके बाद वो आया है नहीं कभी, उसके में हो गया, तो एक तुलन य भूके नहीं रहेंगे, पर उसको फिर हैंडल कर पाने के लिए फिर हमको विधियां सोचनी पड़ेगी, ठीक है ना, तो उसको अपन बात करेंगे आंतिम दिन, कि इसको लेकर क्या करना है, कैसे इसको मैनेज करें, क्योंकि इसके अनुकूल नहीं है सारी स्थितियां हर जीवन, भौतिक जीवन, तथा समाज के साथ हमारी इंटरेक्शन, ये चार जीवन के वो हैं, फेजस, और हम में से प्रतेक विक्ति, इन चार में से किसी एक में अधिक प्रवर्ति रखता है, उसको बात करेंगे, हम अन्तिम दिवस मेरे को याद दिला देना, इसमें शायर नोट में होगा नहीं होगा, मैं नहीं जानता, तो इसमें में नोट डाल देता हुआ, अधि फोर जीवन्स अधिक गान। नहीं यह करना है यह clear होगा way forward तो has to be discovered and उसमें क्या होता है किसी भी दर्शन में उसकी जो body of practice होती है वो धिरे धिरे develop होती है जो अनुसंधान करता है वो तो दूसरे वी डिसी किये रहते है और वो step down transformer जैसा है वो चार लाक उल्ट को 440 करके 220 डालके 110 वोल्ट में आके छोड़ देते है तो श्रवन है यह अलग अलग 120 को मिलाके 200 को तक ले जाना 200 को 400 को ले जाना यह जो में थड़े अलग होती है इस पर जो लोग पहले से चले हैं जैसे मैं अभी जो प्रस्तुत कर रहा हूँ यह प्रकार से students body of knowledge है आपके पहले इस पर जो लोग चले हैं वो उसको संग्रहित करके दे रहा है तो उस दिशा में सोचने के लिए आपको आसान हो जाएगा यह जो अभी आपको दो दिन में बताया इसको बाबा जी से समझने के लिए हम 500, 600, 700 गंटा बात किये इसके बात क्या होता है उसको वो एक बोलते तो दूसरा आता है दूसरा नहीं होता है फिटी नहीं होता है तो फिर आप लोगों के लिए वो समय बच गया सीधा का सीधा पांचे साल बच गया इसके क्लारिटी में ऐसा नहीं यह कि सीधा आपको वो बाकी तो आपको उसके तूरू हो जाएगा तो इस पर चलने का पात क्या है यह तो उसकी थियरी है है ना और उसकी जो प्रैक्टिकल पात है वो भी शोद पत्र के रूप में आपको चर्शा करना पड़ेगा चाहे इस क्रम में करें या आगे करें बताया ना आपको हम जो स्मॉर्निंग बात कर रहे हैं हम तीन शार लोग हैं जो पंदरा साल से इसमें हैं किया था मैंने और उनारे मित्रों के समुक रख रहा हूँ सबेरे वो ही किया आज छे से सवा साथ मालब आगे की स्टेज़स में मैंने अलग-अलग डिफिकल्टीज को कॉम्प्रिहेंसिव रूप में कर सकते हैं कि नहीं तो दिरे दिरे बनेगा incremental clarity बनती जाएगी कॉम्प्रिहेंसिव रूप में सर्वक ग्राही रूप में उसको तैयर कर रहे है मिलेगा वो कम से कम उसके रूप में कुल मिला कर हमको ये तैय करना है कि देखिए ये एक line लिग देता हूँ फिर हम lunch के लिए चले जाएगे क्यूंकि गंटी भी बजी चाह वो चार जीवन उसके पीछे है एक मिनट रहे हैं लोग ये झाओे बढ़े हैं लोग ये लोग यह गुम फिर के इसी में आता है हर मानव यह हमने कहा यह विध्यारती का जीवन है यह जो है ग्रहस्त का जीवन है परिवार में भी वाक के पहले भी आप किसी के ग्रहस्त के एक पार्ट हो उसकी कुछ जिम्यदारियां जब आपकी ग्रहस्ती बनती है आज के दुनिया में वो आपको अलक्षे बनाना पड़ता है, यह अभी नया फिनोमनेन, इस देशकाल का, शादी होने के बाद अपना घर बना के अपना जगह बनाएगा, पहले सब एकी जगह रहते थे, बेडरूम का कंशेप्टी नहीं था ना, हमारे गाओं के घर में बेडरूम ही नहीं है, दो त साल में भी हो जाएगे कि तेरा अलग मेरा, ओ आई रहा है ना, अब ओ है कि ट्वालेट में पानी डाल दिया, एको पानी पसंद एको पानी पसंद नहीं, यह सब आई गया, तो यह ग्रहस्त, तो यह हमने कहा B, इसको करम से दी देखेंगे C, भौतिक, इसमें लाइफ स्ट तो आपके लाइफ की यह स्टेजिस हैं अलग अलग, तो यह जो सौफटर बदलता है, तो फिर इधर से भी प्रशर आएगा, इधर से भी आएगा, तो इसको बैलेंस करना ही फिर जिन्दगी है, इसको किस करम में कौन से बैलेंस को लेकर चलना है, यह चार अंगों में से, जो समाज को परिवर्तित करने वाला विक्ती है, पूरा दर्शन को पढ़के समाज को परिवर्तित के लिए दोड़ेगा, जिनको लाइफ स्टाइल से प्राबलम है, मौडन लाइफ स्टाइल से, वो सब सुनने के बाद जाके पहले प्रकृतिक खेती शुरू करेगा, जिन So it is manageable. उससे उलजना नहीं है. तो जो समझ में आए नागराजी से, मतब जो उन्होंने बताया, ये सब सिर्फ साध्य हो जाता है, ये साधन नहीं है. ये भी एक साध्य है. हमारा परिवार भी एक, साधन है. और ये सब साधन हो जाते हैं. They become means. to this end. ये किसी समय में जाके श्रवन पूरा हो जाएगा. ये ना फिर वो मनन साक्षात का रह से. उसमें धी हमारा मन लगा है. तो ये जिन्दगी है फिर. कि हम, मैं अपने इस वाले पार्ट को डेवलप करना ही मेरी जिन्दगी की प्रात्मिकता है. और बाकी सब सपोर्टिंग अक्टर्स हैं उसमें. कुछ समय तक. फिर जब मेरा यहां सैचुरेशन हो जाएगा, इनका दो मेने में हो गया, आपका बीस वर्ष में हो गया, इसको पचास वर्ष तक तिप्ती नहीं हो रही है, दर्शन को पढ़के, पढ़ाके, सब अलग-अलग होगा. जब आपकी सैचुरेशन पॉइंट आजाएगी, पॉस बटन को हटा दो, और उस आपको फंक्शन करना, सो कम से कम यह हुआ कि मेरी जिन्दगी एक्स्पैंड हो गई, ना, you're not losing it, आप कुछ खोव नहीं रहे हो. यह समझ में आता है? खोवने के लिए कुछ भी नहीं है. और ट्रांजिशन प्रेजस में कुछ confusion and pain होगा. तो यह इन चीज, अच्छा, यह मेरे को पता नहीं था आट-दस साल पहले, आप सुचता हूँ कि इतना दो लाइन का चीज था, आमको चमकता नहीं था, चमकता है नहीं तो सब पढ़के नहीं समझ में आता है सब. हमको तो कोई बताया नहीं. मैं पूछ के देखा, मेरे पहले वाले लोगों को, नहीं हो पाया. तो यह बहुत सिंपल है यह, तो आप शास्तरत द्यन में इस पर फोकस कर रहे हो, अचा, आइडियली क्या होना चाहिए था, हमको 16-18 साल खाना कि लाया, कि केवल पढ़ो, उस समय यह मिला नहीं. अब बच्चा पैदा हो गया, उसका डाइपर बदलना है, इदर माने वहर दर्शन पढ़ना है, प्रॉब्लम हो जाता है, ठीक है ना, यह कई घूमने जाना है, विशादी में जाना है, उपर से पानी टपक रहा है, चत को बदलना है, तो यह सब, तो देनी और आप टी जगल, ठीक है? बिदेज? समझ की जर्णी, तरकी भी शमता कोई कम होनी, कोई अवशक नहीं है, कोई भी इस पर, यह, यह नागिराजी द्वारा बनाया, जीवन जागरिती का, एक बहुत बड़ा बोट है, इसमें कूदना एक काम है, किसी भी एज में कूदो, जीवन है, यह सुन लिया, और जागरित होना है, यह सुन लिया, सुन लिया मतलब, जीवन में अंदर कहीं गुज गया, तो वो बोट आकरोश शरी रात्रा में रहेगा हो, तो किसी भी एज में आभी कूद जाओ, बट वही है, उसमें एसिस्टेंस लगता है, कि कैसे नाविगेट करें, क्यूंकि 55 साल का आदमी इसमें कूद जाता, और इसमें बहुत सारा कन्फूशन होते रहता है, हुआ भी अभी तक, बहुत नहीं दर्शन है, जब लोग नहीं नहीं किये, तो सब को बोलते हैं, नागराजी बोलते थे नौकरी करना अपरादे, बहुत सारे लोग नौकरी छोड़के बैढ़ गए, अब मैं सोचता था, पहले एंप्लॉइड था और भ्रमित था, अब अनेंप्लॉइड और भ्रमित हो गया, प्रॉब्लम तो इंप्रीज हो गई ना, नौकरी छोड़ने से ब्रहम दूर हो दागे तो जरूरी नहीं है ना, हाँ, if you have a viable solution तो आप करो, कल करेंगे इसको ने तो लंबा चलेगा, चलो, कैयं अने के लेड़ने हो।